Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ लेकर आया है जो आपकी पढ़ाई में आपको बहुत हेल्प करेगी। वो है आपके लिए बुक्स और ई बुक्स। अभी तक आप पढ़ते आए वीडियो से, अब आप बुक से भी पढ़ सकते हैं। कैसे? देखिए, ये बुक्स जो आपको मिल रही हैं ये किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सभी क्लासेस के लिए मिल रही हैं, ठीक है, और साथ ही सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिल रही हैं, सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो अब ये बुक्स में हमने और ज़्यादा क्या किया है, ये बुक्स आपको मिल रही हैं अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से। अब इसको ऐसे समझिए, जैसे हम यहाँ पर अभी सैम्पल पेपर कर रहे हैं, Magnet Brains सैम्पल पेपर कर रहे हैं ना, तो अब आपके पास एक बुक अवेलेबल है Magnet Brains सैम्पल पेपर की। फिर अब हमने सबसे पहले जब हमने कोई भी चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम पढ़ते हैं थ्योरी पढ़ते हैं, यानी कि डिटेल एक्सप्लेनेशन। तो एक बुक हमारी हो गई एक्सप्लेनेशन की बुक या थ्योरी बुक आप बोल लीजिए। फिर उसके बाद हम एनसीईआरटी सोल्यूशन करते हैं, तो एक बुक हमारे पास हो गई एनसीईआरटी सोल्यूशन बुक। हम्म, फिर हम क्या करते हैं, एमसीक्यूज, एक बुक एमसीक्यूज। इसलिए अलग-अलग कैटेगरीज में आपके लिए बुक हमारे पास है। अब आती है ये आपको मिले कैसे, तो इसको लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, उस लिंक के अंदर एक फॉर्म है, उस फॉर्म को फिल कीजिए, सबमिट कीजिए, हमारा एक टीम मेंबर आपसे कांटेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये तो हो गई आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अब इसके बाद आते हैं हम आज के वीडियो पे। आज का वीडियो जैसा कि आप देख रहे हैं class 12th Hindi core का Magnet Brains sample paper solution for board examination paper number 4 है। तो अभी तक हम 3 सैम्पल पेपर सॉल्व कर चुके हैं, अब हम आ गए अपने फोर्थ सैम्पल पेपर पे। सैम्पल पेपर सॉल्व करते रहिए, प्रैक्टिस होती रहती है और एक तरीके से हमारा रिवीजन भी होता रहता है, क्योंकि अलग-अलग अलग तरह के क्वेश्चंस हमारे पास में आते रहते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। जब पेपर हमारे पास आएगा तो सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे कुछ निर्देश हैं, इन्हें बहुत ध्यान से हमें पढ़ना है, फटाफट पढ़ लेते हैं क्योंकि हर सैम्पल पेपर के पास साथ हमारे पास निर्देश आ रहे हैं, तो हमें ध्यान से करना है। यहाँ पर देखिए क्या है, निर्धारित समय 3 घंटा दिया गया है और हमारे पास में कितने मार्क्स का, मैक्सिमम मार्क्स 80 मार्क्स का है। इस प्रश्न पत्र में 2 खंड हैं, आ और बा, और कुल 13 प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। 2 खंड हैं, 13 प्रश्न हैं। आ खंड में 45 वस्तुपरक प्रश्न पूछे गए हैं, इनमें केवल 40 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो खंड आ में 45 एमसीक्यूज हैं, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिसमें से आपको 40 करने हैं। खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न पूछे गए, प्रश्नों के उचित आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। खंड बा में आपके पास टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, यानी कि आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में आंसर्स लिखने हैं और हर क्वेश्चन के साथ में आपके पास ऑप्शन मौजूद है। प्रश्नों के उत्तर दिए गए निर्देशों का पालन करना, तो हर प्रश्न से पहले कुछ निर्देश दिए गए हैं, उनको पढ़ने के बाद उनके उत्तर आपको देने हैं। दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है, मतलब पूरे 13 जो क्वेश्चन दिए गए हैं ये आपको सारे करने हैं।
यथासंभव दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर क्रमशः दीजिए। मतलब आपको सीक्वेंस में आंसर देना है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। ये नहीं कि आपने पहले सेवन कर दिया, फिर सिक्स कर दिया, फिर थर्टीन कर दिया, ट्वेल्व कर दिया, ऐसा नहीं करना। आपको सीक्वेंस में जो है आंसर देने हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले खंड आ का पहला प्रश्न है हमारे पास, अपठित गद्यांश। एक गद्यांश दिया गया जो हमने अभी तक पढ़ा नहीं है, अभी हमें पढ़ेंगे और उस पर हमसे पूछे गए हैं दस प्रश्न। ठीक है, टेन क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इन्हें हम करेंगे। तो सबसे पहले क्या है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्पों को चुनकर लिखिए। तो हमारे पास टोटल एमसीक्यू, खंड आ हमारा टोटल एमसीक्यूज यानी बहुविकल्पीय प्रश्न है, तो उसी तरीके से हमारे पास इसमें भी है। चलिए शुरू करते हैं गद्यांश पढ़ना। भारत एक विशाल देश है जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार की समस्याएं व्याप्त हैं, जिनमें से एक है जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि देश के विकास में बाधा का कार्य करती है, इसलिए हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता जनसंख्या वृद्धि को रोकना है। इस क्षेत्र में हमारे सभी प्रयत्न निष्फल रहे हैं। ऐसा क्यों है? यह इसलिए भी हो सकता है क्योंकि समस्या को देखने का हर एक का अलग दृष्टिकोण होता है। कोई भी सिचुएशन हो उसमें हर व्यक्ति अलग-अलग दृष्टिकोण से अपने अपने तरीके से उस समस्या को देखता है। जनसंख्या शास्त्रियों के लिए यह आंकड़ों का अंबार है, अफसरशाही के लिए यह टारगेट तय करने की कार्यवाही है, राजनीतिक इसे वोट बैंक की दृष्टि से देखता है। ये सब अपने अपने ढंग से समस्या को सुलझाने में लगे हैं, अतः पृथक पृथक किसी के हाथ सफलता नहीं लगी। तो मतलब हर किसी के व्यू से अगर आप देखोगे, अलग एक ही समस्या अलग अलग तरीके से देखी जा रही है, तो जाहिर सी बात है सब अपने अपने तरीके से करेंगे, मगर सफलता नहीं मिल पाएगी। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज में सफलता पानी है तो सबके सबको एक राय होकर और एक ही व्यू में काम करना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर क्या है, सफलता इसीलिए नहीं मिल पा रही क्योंकि सब उस चीज को अलग-अलग तरीके से देख रहे हैं। परंतु यह स्पष्ट है कि परिवार के आकार पर आर्थिक विकास और शिक्षा का बहुत प्रभाव पड़ता है। यानी कि अगर परिवार जितना बड़ा होगा, पैसे खर्चे उतने होंगे तो आर्थिक प्रभाव भी पड़ेगा, फिर जब पैसे का प्रभाव होगा तो शिक्षा भी उसी हिसाब से होगी। जहां आर्थिक विकास का तात्पर्य पाश्चात्य मतानुसार भौतिकवाद नहीं, जहां बच्चों को बोझ माना जाता है। मतलब कहने का मतलब ये नहीं है कि पश्चिमी संख्या में जहां बच्चों को बोझ माना जाता है, ऐसी हमारी भारतीय संस्कृति में बिल्कुल भी बच्चों को नहीं माना जाता बोझ। हमारे लिए तो ये सम्मान पूर्वक जीने के स्तर से संबंधित है। यहाँ मौजूदा संपत्ति के समान, समानता मूलक विवरण पर भी निर्भर नहीं है, वरन ऐसी शैली अपनाने से संबंधित है जिसमें 80 करोड़ लोगों की ऊर्जा का बेहतर उपयोग हो सके। इसी प्रकार स्त्री शिक्षा भी यह समाज में एक नए प्रकार का चिंतन पैदा करेगी, जिससे सामाजिक और आर्थिक विकास के नए आयाम खुलेंगे और साथ ही बच्चों के विकास का नया रास्ता भी खुलेगा। अतः जनसंख्या की समस्या सामाजिक है, इसे सरकार अकेले नहीं सुलझा सकती।
केंद्रीयकरण से हटकर इसे ग्राम ग्राम व्यक्ति व्यक्ति तक पहुंचाना होगा। जब तक यह जन आंदोलन नहीं बन जाता तब तक सफलता मिलना हाँ संदिग्ध है। तो यहाँ पर हमने देखा कि जनसंख्या के साथ ही साथ शिक्षा, स्त्री शिक्षा के बारे में भी हमें यहाँ बताया गया है। अब चलिए इस पर आधारित दस प्रश्न हैं, ध्यान से देखिए। पहला है, हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता जनसंख्या वृद्धि को रोकना क्यों है? सबसे पहली प्राथमिकता इसे क्यों बताया गया है कि हमें इसको रोकना होगा। यह देश के विकास में बाधा का कार्य करती है, यह देश की उन्नति में सहायक है, यह देश को अन्य देशों से आगे ले जा ले जाती है, यह देश के लिए नए अवसर पैदा करती है। तो हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता जनसंख्या वृद्धि को रोकना इसलिए है क्योंकि यह देश के विकास में बाधा उत्पन्न करती है। क्यों? क्योंकि हमारा विकास उतना हो नहीं पा रहा, क्योंकि हम लोगों की ज़रूरतों, जितनी जनसंख्या बढ़ेगी यहाँ उतने लोगों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सारा धन खर्च हो जाएगा और हम अपने डेवलपमेंट में वो पैसा खर्च नहीं कर पाएंगे। दूसरा है, प्रस्तुत गद्यांश किस विषय वस्तु पर आधारित है? जनसंख्या वृद्धि, समस्या और समाधान पर, आर्थिक विकास की जन आर्थिक विकास में जनसंख्या की भूमिका पर, विकास के नए आयाम, शिक्षा के योगदान पे। तो ये पूरा गद्यांश आधारित है जनसंख्या वृद्धि, समस्या और समाधान पर। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किस पर आर्थिक विकास और शिक्षा का बहुत प्रभाव पड़ता है? किस पर पड़ता है ये सारी चीजें? देश, समाज, भौतिक या परिवार के आकार पर। तो सही क्या है? वो है परिवार का आकार। तो परिवार, इसमें से परिवार के आकार का आर्थिक विकास और शिक्षा पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। जितना बड़ा परिवार या छोटा परिवार होगा उसके हिसाब से ये सारी चीजें डिसाइड होती हैं। नेक्स्ट आते हैं, गद्यांश के अनुसार आर्थिक विकास से क्या तात्पर्य है? आर्थिक विकास का मतलब क्या है? सम्मान पूर्वक जीने का स्तर, भौतिकवाद, शिक्षा का स्तर या संपन्नता। तो गद्यांश के हिसाब से है वो सम्मान पूर्वक जीने का स्तर, यानी कि आर्थिक विकास क्या है? सम्मान पूर्वक जीने का स्तर होता है। नेक्स्ट आते हैं, जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए सभी का दृष्टिकोण कैसा है? समान, भिन्न, क्लिष्ट या समयानुसार। तो यहाँ पर कैसा है सभी का? वो है भिन्न। सब लोग अलग अलग तरीके से दृष्टिकोण से उस समस्या को देख रहे हैं ना, एक जैसे तो देख नहीं रहे हैं भाई। राजनीतिक अलग तरीके से देख रहा है, जनसंख्या शास्त्री अलग तरीके से देख रहा है, बाकी लोग अलग तरीके से, तो सबका अलग अलग दृष्टिकोण है। तो हम ये इसको क्या बोलेंगे? भिन्न दृष्टिकोण है। आर्थिक विकास की तरह ही किसे महत्वपूर्ण माना गया है? किस चीज को? समाज को, शिक्षा को, व्यक्ति को या राजनीति को? आर्थिक विकास की तरह ही जो है शिक्षा को महत्वपूर्ण माना गया। जहां आर्थिक विकास जरूरी है वहीं उसको ज्यादा अच्छा प्रभावशाली बनाने के लिए शिक्षा भी महत्वपूर्ण है।
सामाजिक और आर्थिक विकास के नए आयाम किसके माध्यम से खुलेंगे? तो क्या दिया है? सामाजिक और आर्थिक विकास के नए आयाम किसके माध्यम से खुल रहे हैं? जनसंख्या वृद्धि के, आपसी समझ के, शिक्षा के या भेदभाव के? तो ये खुल रहे हैं शिक्षा के। किसके उससे खुल रहे हैं? शिक्षा के से खुल रहे हैं। शिक्षा का समाज के विकास में क्या योगदान है? क्या योगदान करती है शिक्षा? चिंतन का स्तर विकसित करना, बच्चों का विकास करना, सामाजिक आर्थिक विकास करना या ये सभी। तो अगर हम देखेंगे तो शिक्षा समाज में जो है इन सभी का विकास करती है, यानी कि चिंतन स्तर को विकसित करती है, बच्चों का भी विकास करती है और आर्थिक सामाजिक स्तर को भी विकसित करती है। तो शिक्षा सभी में सहायक होती है। जनसंख्या की समस्या को किस प्रकार की समस्या माना गया है? कैसी समस्या है जनसंख्या की समस्या? आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक या व्यक्तिक? तो ये समस्या क्या है? वो है सामाजिक समस्या, समाज की समस्या है ये, है ना। फिर नेक्स्ट आते हैं, हम किस प्रकार जनसंख्या को नियंत्रित कर सकते हैं? कैसे कर सकते हैं नियंत्रित करने का तरीका कैसा बताया गद्यांश में? इसे जन आंदोलन बनाकर, सरकार के सहयोग से का खा दोनों या जनसंख्या वृद्धि पर पूर्णता रोक लगाकर। तो सही क्या है? हम ये बोलेंगे कि का और खा दोनों सही है, कि मतलब इसे हम जन आंदोलन बनाएं और सहयोग, सरकार भी इसमें सहयोग करे तभी हम इसको रोक सकते हैं। तो यहाँ का खा दोनों है तो हम गा पे टिक कर देंगे। चलिए अब हमारा यहाँ प्रश्न संख्या एक खत्म हुआ, हमने फटाफट पूरा गद्यांश कर लिया। अब हम आते हैं प्रश्न संख्या दो पे, जहां पर हमारे सामने दो पद्यांश दिए गए हैं। इन दोनों पद्यांशों में से हमें एक पद्यांश को करना है, ठीक है। दो पद्यांश है, दोनों में से एक पद्यांश करना है और ये है हमारा फाइव मार्क्स का। हम्म, चलिए पढ़ते हैं सबसे पहले नंबर वन। इतने ऊंचे उठो कि जितना ऊंचा ग, उठा गगन है, देखो इस सारी दुनिया को एक दृष्टि से, संचित करो धरा समता की भाव वृष्टि से। जाति भेद धर्म वेश की, काले गोरे रंग द्वेष की, ज्वालाओं से जलते जग में इतने शीतल बहो कि जितना मलय पवन है। लो अतीत में उतना ही जितना पोषक है, जीर्ण शीर्ण का मोह मृत्यु का घोतक है। तोड़ो बंधन रुके न चिंतन, गति जीवन का सत्य चिर, चिरंतन। धारा के शाश्वत प्रवाह में इतने गतिमय बनो जितना आप परिवर्तन है। तो ये हमारे पास एक कविता का एक अंश प्रस्तुत किया गया है। यहाँ आपको उठने की बात की जा रही थी कि गगन जिस प्रकार समता दिखाता है, प्रकृति जिस प्रकार समता दिखाती है, आपको उसी तरीके से समता की वृष्टि यानी कि बारिश करनी है सभी के ऊपर। प्रश्न क्या है देखिए, ज्वालाओं से जलते जग में पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ज्वालाओं से जलते में कौन सा है? अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि जा जा जो है, जा जा और जा, ये तीन जो है एक ही वर्ण तीन बार आए हैं, तो इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार है? वो है अनुप्रास अलंकार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए समाज में, समाज के निर्माण में नई सोच क्या होगी? नए समाज के निर्माण में नई सोच क्या होगी? सभी को समानता की दृष्टि से देखना, स्वयं को ऊंचा उठाना, दूसरों से भेदभाव करना, धर्म को प्रधानता देना। तो यहाँ पर नए समाज के निर्माण की जो नई सोच है वो है सभी को समानता की दृष्टि से देखना, यानी कि जैसे आकाश जो है वो सभी को समानता देता है, उसी तरीके से तुम्हें ऊंचा उठना है, यानी कि तुम्हें भी वैसे ही समता बरसानी है। तो क्या अब नया समाज कैसे बनेगा? जब हम सभी को समानता की दृष्टि से देखेंगे। कवि ने समानता का भाव दर्शाने के लिए किसका उदाहरण दिया है? अतीत का, वर्षा का, मृत्यु का या पवन का? तो समानता का देने के लिए दिया है वो है वर्षा का। समानता की वृष्टि करो, समानता की वृष्टि, वृष्टि मतलब वर्षा का उन्होंने दिया है। हमें अतीत से क्या ग्रहण करना चाहिए? अतीत मतलब हमारे पास्ट से हमें क्या ग्रहण करना चाहिए? अच्छी बातें, बुरी बातें, गति या ये सभी। तो हमें जो अतीत है उससे ग्रहण करनी चाहिए अच्छी बातें, जो हमने अच्छा कार्य किया है, हमने क्या मतलब जो हमारे पूर्वज जो सबसे अच्छा कार्य कर गए हैं उनको ग्रहण कीजिए और अपने भविष्य वर्तमान में लागू करिए और भविष्य में लेकर जाइए। हमें किसके समान जीवन में आगे बढ़ता रहना चाहिए? सूरज के, धरती के, परिवर्तन के या बंधन के? तो हमें जो बढ़ना चाहिए वो है परिवर्तन। जैसे परिवर्तन करके हर एक चीज आगे बढ़ती रहती है, उसी तरह हमें भी आगे बढ़ते रहना चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं नंबर दो, यानी कि दो पद्यांश थे, दोनों में से अब हम करने जा रहे हैं दूसरा। क्या है? बंद कर दो बमबारी, मत करो घुसपैठ, तीन बार युद्ध हार चुके, अब की बार कर देंगे मटिया मेट। शांति के हम साधक, शांति हमारा नारा, युद्ध में नहीं हम पीछे, मिटा देंगे नामो निशान तुम्हारा। तिरंगे की लाज रखना सतत प्रयास रहेगा, कश्मीर कारगिल लेह लद्दाख में दुश्मनों का खून बहेगा। जमीन पर अपनी किसी को टिकने नहीं देंगे, भारत माँ के मस्तिष्क पर दुश्मनों को आने ना देंगे। पहल हम करेंगे नहीं युद्ध के वास्ते, घुसपैठियों को मार कर ही खुल सकेंगे शांति के बंद रास्ते। भारतीय जवान का प्रण जाएगा हम लड़ने, जान हथेली पर लेकर राष्ट्र की रक्षा की खातिर कर देंगे प्राण न्यौछावर। आखिरी सांस तक हम बॉर्डर पर लड़ते जाएंगे। तो ये था हमारा पद्यांश। और आगे है, मारे गए सैनिकों का हम बदला लेकर रहेंगे, नहीं डर तन का, नहीं चिंता मरने की, फिक्र है तो भारत माँ की, कर्तव्य है रक्षा करने का। तोड़ेंगे गढ़ दुश्मनों के, चूर चूर कर डालेंगे, गोलियों की बौछार से अंग अंग को छेद देंगे। आग है सीने में हमारी, तूफान मस्तिष्क में चल रहा। तो ये गद्यांश था। अब इसका प्रश्न देखते हैं।
तो पहला क्वेश्चन है इस पे, प्रस्तुत काव्यांश में कवि किसे चुनौती दे रहा है? सैनिकों को, दुश्मनों को, आतंकवादियों को, नक्सलवादियों को। तो वो किसको दे रहा है? वो दे रहा है दुश्मनों को। दुश्मन जो है कि मतलब अब घुसपैठ ना करें, नहीं तो मैं इतने युद्ध हार चुके हैं, आगे भी तुमको हम ऐसे ही करेंगे। नेक्स्ट है, शांति के बंद रास्ते किस प्रकार खुलेंगे? बातचीत से, युद्ध से, घुसपैठियों को मारकर या हाथ पर हाथ रखने से। तो शांति के बंद रास्ते तभी खुलेंगे जब हम घुसपैठियों को मार लेंगे, यानी कि जितने घुसपैठी हैं जब उनको मार के हम भगा देंगे तभी हम दूसरे देश से शांति की बात करेंगे। ये नहीं कि घुसपैठी हमारे पास हैं और हम शांति की वार्तालाप कर रहे हैं, हम पहले उनको मार के भगा देंगे, उसके बाद ही बंद रास्ते खुलेंगे। नेक्स्ट है, कवि किसका बदला लेने की बात कर रहा है? मरे हुए सैनिकों का, हिंसा का, अपने खून का या शांति का? तो किसने बात करी उसने? मरे हुए सैनिकों का जो है बदला लेने की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं, राष्ट्र की रक्षा हेतु भारतीय जवान कौन सा प्राण करते हैं? कौन सा प्रण करते हैं? प्राण न्यौछावर करने का, दुश्मन का खून बहाने का, बॉर्डर पर लड़ने का या बदला लेने का? तो राष्ट्र की रक्षा हेतु वो प्रण लेते हैं प्राण न्यौछावर करने का, मतलब कि अगर हमें अपनी राष्ट्र की सुरक्षा के लिए अपने प्राण भी न्यौछावर करने पड़े तो भी हम कर देंगे। तोड़ेंगे गढ़ दुश्मनों के, चूर चूर कर डालेंगे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो अब आप ध्यान से देखिए कौन सा अलंकार है, सिर्फ एक ही अलंकार है, वो है हमारा किसमें आ रहा है? चूर चूर में, यानी कि पुनरुक्ति प्रकाशन। एक ही शब्द को दो बार इस्तेमाल किया गया है और दोनों ही बार उसका अर्थ एक ही है, तो यहाँ पर ये क्या होगा? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। चलिए अब यहाँ पर हमारा प्रश्न संख्या दो खत्म हो गया, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन, यहाँ पर क्या दिया गया? हमारे पास जो हमारी बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम, उसके हमारे साथ यहाँ पर पांच प्रश्न प्रस्तुत किए गए हैं, पांचों ही प्रश्न हमें करने हैं, ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न है, जनसंचार का मुख्य कार्य क्या होता है? जनसंचार का मुख्य कार्य क्या है? सूचना संग्रह एवं प्रसार करना, सूचना का विश्लेषण करना, ज्ञान के स्तर में वृद्धि करना या ये सभी। तो एक जनसंचार का मुख्य कार्य ये सभी होते हैं, यानी कि लोगों को सूचना, जितना हमारे पास सूचना आ रही है उसको संग्रह करेंगे, फिर उसका प्रसार करेंगे, उनका विश्लेषण भी करते हैं और लोगों के ज्ञान में वृद्धि भी करते हैं। तो ये सभी कार्य यहाँ पर किए जाते हैं जनसंचार द्वारा। नेक्स्ट आते हैं, सर्वप्रथम किस सदी में रेडियो के विकास की शुरुआत हुई? कौन सी सदी में हुई थी? सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीस या उन्नीसवीं या बीसवीं? तो रेडियो का जो शुरुआत है वो हुआ था उन्नीसवीं शताब्दी में, यानी उन्नीसवीं सदी में जो है ये शुरू हुआ था।
प्रसार भारती का गठन कब किया गया? प्रसार भारती रेडियो का ही कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में, वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में, वर्ष उन्नीस सौ बानबे में या वर्ष उन्नीस सौ सत्तानबे में? तो सही क्या है? वो है वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे, यानी कि 1997 में किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक सशक्त नाटक को अन्य कमजोर नाटकों से अलग करता है? क्या चीजें हैं भाई? नाटक का कुछ नाटक जो हैं बहुत ही फेमस हो जाते हैं, कुछ फ्लॉप हो जाते हैं। तो एक कमजोर नाटक से एक सशक्त नाटक के बीच का डिफरेंस कौन सी चीज है जो तय करती है? वो होता है संवाद। जो आपके कैरेक्टर्स के संवाद होते हैं, डायलॉग्स होते हैं, वो ही जो है महा म, ऐसी चीज है जो आपको कमजोर नाटक और सशक्त नाटक को अलग-अलग करती है। नेक्स्ट आते हैं, जब कहानी पढ़ते पढ़ते पाठक कौतूहल की पराकाष्ठा पर पहुंच जाए उसे क्या कहते हैं? यानी कि हम बहुत ज्यादा चीज को जानना चाहते हैं तो वो होता है चरमोत्कर्ष। क्या कहलाता है? चरमोत्कर्ष, चरम उत्कर्ष जिसको हम बोलते हैं, वो चरम चरमोत्कर्ष। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे हमारे पास है, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही ही उत्तर वाले विकल्प चुनने हैं। अब हमारे पास में क्या है, यहाँ पर जो हमारी बुक है आरोह, उसके काव्य खंड से एक अंश प्रस्तुत किया गया है, इसको पढ़ना है और इस पे आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो क्या दिया गया, ये होगा हमारा फाइव मार्क्स का। पहला है, प्रातः नभ था बहुत नीला शंख जैसे भोर का नभ, राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है, बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से कि जैसे धुल गई हो स्लेट पर या लाल खड़िया चौक। तो ये हमारे पास दिया था, उषा कविता से लिया गया है। मल दी हो किसी ने नील जल में या किसी की गौर झिलमिल दे जैसे हिल रही हो, और जादू टूटता है इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा। तो उषा कविता का है ये। अब देखिए इस पे प्रश्न क्या है, कवि ने प्रातःकालीन वातावरण की समानता नीले शंख से क्यों की है? उन्होंने नीला शंख क्यों बोला है, ये चीज आपको बतानी है। ऑप्शन देखिए, भोर के समय वातावरण का रंग नीले शंख जैसा बुझा होने के कारण, कवि को नीले शंख का रंग पसंद होने के कारण, भोर के समय वातावरण के अनेक रंग बदलने के कारण, नीले शंख के अतिरिक्त अन्य उपमा ना मिलने के कारण। तो सही ऑप्शन है हमारा का, यानी कि भोर के समय जो है वो क्या होता है, वातावरण नीले रंग रंग जैसा बुझा सा होता है, मतलब बहुत ज्यादा ब्लैकनेस भी नहीं होती है आसमान में, काला भी नहीं रहता है, रेडिश भी आ रही होता है, रेड जो लालिमा होती है वो भी आ रही होती है, और हल्का सा बुझा बुझा, मतलब बहुत ही ब्लू ब्राइटनेस भी नहीं होता है, बहुत ही थोड़ा सा हल्का डलनेस के साथ में होता है।
भोर के नभ का सुरमई रंग दर्शाने के लिए क्या उपमा दी गई है? अब सुरमई रंग अर्थात जो लालिमा निकल रही है उसको दर्शाने के लिए क्या बोला है? लाल केसल से धुली सिल, स्लेट पर लाल खड़िया चौक, राख से लीपा चौका या नीले जल में गौर वर्ण। तो यहाँ पर सुरमई को जो दर्शाने के लिए वो किया गया है राख से लीपा चौका। कैसे दिखाया गया देखिए, अब जो चीज सुरमई जैसे निकलता है ना, जब लालिमा बहुत हल्की सी होती है, बहुत हल्की सी होती है, तो उस समय क्या रहता है कि लालिमा पूरी तरीके से नहीं आती, हल्का सा ब्लैकनेस रहती है और साथ में तो जैसे ग्रे ग्रे कलर होता है ना, वो उस तरीके से आता है। तो उसको जो है किससे बताया गया है, राख से लीपा चौका। क्यों? क्योंकि जो चौका लीपा जाता है ना, और जब वो गीला रहता है तो वो हल्का डार्कनेस लिया रहता है, तो वही डार्कनेस कलर हमें जो है प्रातः के आसमान में दिखता है। चौके के गीला होने का क्या भावार्थ है? चौका अगर गीला है तो उसका क्या अर्थ है? नए जीवन का उदय, वातावरण में नमी, भोजन के लिए तैयार होना या वातावरण में शुष्कता। तो यहाँ पर चौके से गीला होने का तात्पर्य है वातावरण में नमी, अर्थात सुबह के समय जैसे हमने बताया कि राख से लीपा चौका, क्योंकि वो सुरमई रंग को दिखा रहा है, हम्म तो अब उस रंग को प्रदर्शित करने के साथ साथ वातावरण में नमी भी दिखाई गई है, तो वो भी जो है वो चौके द्वारा प्रदर्शित हो रही है। काली सिल और स्लेट किस दृश्य को चित्रित करते हैं? भोरकालीन उजाला, भोरकालीन अंधेरा, सायंकालीन अंधेरा या सायंकालीन सूर्य को। तो वो क्या प्रदर्शित कर रहे हैं? वो है ए भोरकालीन अंधेरा। अब अंधेरा कैसे? भोरकालीन अंधेरा मतलब जब उषा का समय होता है तो उजाला नहीं होता है, ये ध्यान रखिए, वो अंधेरा ही रहता है। तो उस अंधेरे को प्रदर्शित करने के लिए काली सिल और स्लेट को यहाँ पर दिखाया गया है। नील जल के उपमान के माध्यम से कवि किसे चित्रित करना चाहता है? नील जल किस, किसके लिए बोला है? नीले स्वच्छ आकाश को, सुंदर स्त्री के रूप को, नीले रंग की सुंदरता को, पानी के अनेक रूप को। तो नील जल के उपमान से कवि ने जो प्रदर्शित किया है वो है नीले स्वच्छ आकाश को। अब जैसे ही भाई उषा होती है, प्रातःकालीन सूर्य आने लगता है तो उस समय रोशनी होने लगती, तब नीले आकाश का प्रतिबिंब क्या है वो जल में पड़ने लगता है, तो ये नीला जैसा आकाश है वैसा जल दिखाई देगा, है ना। तो यहाँ पर उन्होंने नील जल के तात्पर्य से जो बताया क्या है वो है नीले स्वच्छ आकाश को बताने का कोशिश करी है।
अब हमारे पास आ रहा है प्रश्न संख्या पांच पे, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। अब हमारे जो बुक आरोह है उस, उसके गद्य खंड से एक यहाँ पर गद्यांश प्रस्तुत किया गया है, इसे पढ़ना है और इस पे आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पांच प्रश्न पूछे गए हैं और पांचों के ही हमको उत्तर देने हैं। तो पहले गद्यांश पढ़ेंगे। गद्यांश जैसे आप देख रहे हो जाति प्रथा श्रम विभाजन से हमारे पास में लिया गया है। श्रम विभाजन की दृष्टि से जाति प्रथा गंभीर दोषों से युक्त है। जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य की स्वेच्छा पर निर्भर नहीं रहता है। मनुष्य की व्यक्तिगत भावना तथा व्यक्तिगत रुचि का इसमें कोई स्थान अथवा महत्व नहीं रहता है। पूर्व लेख ही इसका आधार है। इस आधार पर हमें यह स्वीकार करना पड़ेगा कि आज के उद्योगों में गरीब तो अरुचि के साथ केवल विवशतावश कार्य करते हैं। ऐसी स्थिति स्वभावतः मनुष्य को दुर्भावना से ग्रस्त, ग्रस्त रहकर चालू काम करने और काम कम काम करने के लिए प्रेरित करती है। मतलब जब अब मजदूर का को बाउंड करके काम किया जाएगा कि नहीं तुमको ये करना ही करना है, तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो अब क्या है, उसका मन नहीं है। जब मन नहीं होगा तो काम की प्रोडक्टिविटी कम होगी, उसकी क्वालिटी भी फर्क पड़ेगी। तो यहाँ पर सिर्फ क्या है, वो काम कर रहा है, उसकी ज़रूरत है इसलिए कर रहा है, लेकिन उसका इंटरेस्ट नहीं है। तो ये क्या हो गया, चालू काम हो गया कि बस करना है। ऐसी स्थिति में जहां काम करने वालों का ना दिल लगता हो ना दिमाग, वहां कोई कुशलता कैसे प्राप्त की जा सकती है। अतः यह निर्विवाद रूप से सिद्ध हो जाता है कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक प्रथा है, क्योंकि यह मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि व आत्मशक्ति को दबाकर उन्हें अस्वाभाविक नियमों से जकड़कर निष्क्रिय बना देती है। अब इस पर पहला प्रश्न है, क्या है, गद्यांश के अनुसार श्रम विभाजन की दृष्टि से जाति प्रथा दोषपूर्ण क्यों है? क्यों, क्यों है दोषपूर्ण, हमें ये बताना है। व्यक्तिगत रुचियों को ध्यान में ना रखने के कारण, मनुष्य के पेशे को पूर्व लेख से जोड़े जाने के कारण, मनुष्य को स्वतंत्र छोड़े जाने के कारण, व्यक्तिगत भावनाओं को ध्यान में, में रखने के कारण। तो अब यहाँ पर श्रम विभाजन की दृष्टि से जाति प्रथा दोषपूर्ण क्यों है? इसका कारण है मनुष्य के पेशे को पूर्व लेख से जोड़ने। इसका तात्पर्य यह है कि आपकी डेस्टिनी से जोड़े जाने। पूर्व लेख का मतलब डेस्टिनी से, यानी कि अब वो आपके जन्म से पहले ही आपका जो है वो व्यापार डिसाइड कर दिया जाता है कि आपको क्या कर्म करना है। तो ये चीजें क्या होती हैं, आपके पूर्वज जो करते चले आ रहे हैं जाति प्रथा के हिसाब से, वही भी आपको आगे वही करना होगा। इसलिए श्रम विभाजन के हिसाब से जाति प्रथा दोषपूर्ण है।
कार्य निर्धारित होने का क्या दुष्परिणाम दुष्परिणाम होता है? जब कार्य निर्धारित हो कि हमको यही करना है तो फिर इसका बुरा असर क्या पड़ता है? कार्य की कार्य के प्रति दुर्भावना, कार्य कुशलता का अभाव, कार्य अरुचि के साथ करना या ये सभी। तो यहाँ पर हम देखेंगे जब कार्य निर्धारण हो जाता है तो इसके ये सभी दुष्प्रभाव पड़ते हैं। जैसे कार्य कार्य के प्रति दुर्भाव, मतलब कार्य हम अच्छा नहीं है, बेकार है, ये कर देते हैं। कार्य कुशलता का अभाव हो जाता है, हम ज़्यादा अच्छा कार्य नहीं कर पाते हैं। फिर एक कार्य में अरुचि, कार्य में मन नहीं लगता। तो ये सभी जो है दुष्प्रभाव निकलकर सामने आते हैं। कार्य कुशलता बढ़ाने के लिए क्या आवश्यक है? रुचि अनुसार काम करने का अवसर प्रदान करना, कार्य को जबरन थोपा जाना, कार्य करने की विशेष छूट प्रदान करना, उत्पादकता को कम कर देना। तो कार्य कुशलता बढ़ाने के लिए ये आवश्यक है कि हम जो है रुचि अनुसार काम करने का अवसर दें, मतलब आपका जो इंटरेस्ट है हम उसी में आपको दें। लेखक श्रम के क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या किसे मानता है? श्रम के क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या क्या है? आर्थिक ढांचे को, स्वेच्छानुसार काम ना मिलने को, जनसंख्या वृद्धि को, कार्य के प्रति उदासीन ना होने को। तो यहाँ पर लेखक श्रम के क्षेत्र में बड़ी समस्या जो मानता है वो है आपका स्वेच्छानुसार काम नहीं, मतलब हमारा जो इंटरेस्ट है उसके अनुसार से अगर हमें काम नहीं मिले तो ये सबसे बड़ी बात है। आर्थिक पहलू से जाति प्रथा क्यों हानिकारक है? आर्थिक पहलू से अगर हम देखें तो जाति प्रथा हानिकारक क्यों है? मनुष्य की रुचि एवं आत्मशक्ति को कम करने के कारण, मनुष्य को आत्मकेंद्रित करने के कारण, मनुष्य के नियमों में रख कर सक्रिय बनाने के कारण, मनुष्य को उन्नति के अवसर प्रदान करने के कारण। तो यहाँ पर क्या है, आर्थिक पहलू से जाति प्रथा हानिकारक इसलिए है क्योंकि मनुष्य की रुचि एवं आत्मशक्ति को कम करने के कारण। हम रुचि हमारा इंटरेस्ट नहीं रहेगा पहली चीज़ तो, फिर हमारी क्या होगी आत्मशक्ति भी इससे, मतलब हमारे अंदर का जो बल है काम करने की एक जो हमारी जो समझ होती है, जो हमारा इंटरेस्ट होता है वो नहीं होगा तो फिर क्या होगा, प्रोडक्टिविटी कम होगी। तो इसलिए जाति, आर्थिक पहलू से जाति प्रथा हानिकारक है, पैसा उतना अर्न ही नहीं हो पाएगा। अब आते हैं प्रश्न संख्या छह पे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर हेतु निर्देशानुसार सही विकल्प का चयन कीजिए। अब हमारे पास हमारी hindi की जो पूरक पुस्तिका है कौन सी है, वो है वितान। वितान में से हमारे सामने दस प्रश्न रखे गए हैं, इन दस प्रश्नों का हमें उत्तर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। टेन मार्क्स का हमारे पास ये रहेगा। पहला प्रश्न है, यशोधर बाबू ऑफिस में दिन भर के शुष्क व्यवहार का निराकरण कैसे करते थे? मतलब पूरा दिन जो उनका ऑफिस का जो रूटीन रहता था वो बहुत ही शुष्क व्यवहार रहता था, क्योंकि भाई ये सबसे बड़े थे और इनकी सोच भी, अब वहाँ पे नए नए लोग आ रहे थे तो क्या होता था उनका जो जो वहाँ का पूरा माहौल रहता था बड़ा शुष्क, यानी कि बड़ा ड्राइनेस टाइप का रहता था, मतलब लोगों को रस नहीं आता था काम करने में वहाँ पे यशोधर बाबू को। फिर उस उसका निराकरण करने कहाँ जाते थे? क्या होता था? छुट्टी के समय चलते चलते जूनियरों से कोई मनोरंजक बातें करके, छुट्टी के समय एक कप चाय पीकर, ऑफिस की सुस्त घड़ी को सही करके, ऑफिस के कर्मचारियों को चाय पिला के। तो ये पूरे दिन का शुष्क वातावरण जो था रहता था उसका निराकरण करने के लिए छुट्टी के समय चलते फिरते जूनियरों के साथ थोड़ा मनोरंजक बातें कर लेते थे कि मतलब थोड़ा फ्रेंडली नेचर हो जाए अपने जो जूनियर्स है उनके साथ। यशोधर बाबू ऑफिस से छुट्टी के बाद जल्दी घर पहुंचना पसंद क्यों नहीं करते थे? क्या कारण था? ऑफिस से छूट जाते थे लेकिन तब भी वो जल्दी घर जाना पसंद नहीं करते थे। क्या था? अपने व्यवहार के कारण, पत्नी और बच्चों से हर छोटी बड़ी बात में मतभेद होने के कारण, ऑफिस का अतिरिक्त काम करने के कारण, बाहर के वातावरण में शांति प्राप्त करने के कारण। तो वो जल्दी घर ना पहुंचने का कारण ये था कि पत्नी और बच्चों से हर छोटी बड़ी बात पर उनका मतभेद हो जाया करता था, आर्ग्यूमेंट्स हो जाया करते थे, इसलिए वो जल्दी घर नहीं पहुंचना चाहते थे। किशन दा यशोधर बाबू को रोज सुबह जल्दी किस कारण उठाते थे? अब किशन दा आते थे, यशोधर बाबू को सुबह सुबह उठा देते थे। किस कारण उठाते थे? घर का काम करने के लिए, पढ़ाई लिखाई करने के लिए, सुबह जल्दी उठने की आदत डालने के लिए, ध्यान और योग करने के लिए। तो सुबह वो आकर क्यों उठा देते थे? क्योंकि वो बोलते थे कि सुबह जल्दी उठने की आदत डालनी चाहिए, इसलिए वो सुबह जल्दी उठा देते थे। जूझ कहानी में लेखक के दादा के चरित्र की विशेषता क्या है? लेखक के दादा मतलब लेखक के पिताजी की चरित्र की विशेषता क्या है? वे लेखक के की प्रगति में बाधक हैं, वे रा, राव साहब का सम्मान करते हैं, वे अपनी पत्नी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं, या ये सभी। तो सही ऑप्शन जो है वो है वे राव साहब का सम्मान करते हैं। तो यहाँ क्वालिटी बताई पूछी गई विशेषता, तो विशेषता यही है कि वो राव साहब का बहुत सम्मान करते हैं। जूझ का लेखक खेती का काम क्यों नहीं करना चाहता है? अब जो जूझ का लेखक है आनंदा, वो खेती का काम क्यों नहीं करना चाहते हैं? क्यों? क्योंकि आगे बढ़ना चाहते हैं और उन्हें पता है कि खेती में आगे कुछ भी नहीं है, इसलिए वो पढ़कर कुछ और करना चाहते हैं। तो क्या है, वह इस सत्य को जान गया है कि खेती से जीवन भर कुछ हाथ नहीं आएगा। वह अपने पिता की बात नहीं मानना चाहता है, वह अधिक परिश्रम नहीं करना चाहता है, वह खेती को तुच्छ समझता है। तो क्यों नहीं करना चाहता लेखक? क्योंकि वह इस सत्य को जान गया है कि खेती में से जीवन भर कुछ हाथ नहीं आता है, मतलब आप ज्यादा प्रगति नहीं कर सकते हैं। लेखक ने सिंधु सभ्यता को जल संस्कृति किस आधार पर कहा?
अब लेखक जो हैं हमारे सिंधु घाटी सब क्या कहते हैं अतीत के दबे पांव के, उन्होंने बोला है कि सिंधु घाटी की सभ्यता जल संस्कृति थी। अब जल संस्कृति कहने का तात्पर्य क्यों था? क्योंकि वहाँ बहुत सारे कुंड, कुएं, ये सब कुछ मिला है। और दूसरा वहाँ पर जो जल प्रबंधन है वो बहुत ही उच्च क्वालिटी का है, इसलिए उसे जल संस्कृति उन्होंने बोला था। क्या है, उस समय अधिक वर्षा होने के कारण, नदी की कुएं, कुंड, स्नानागार और बेजोड़ जल निकासी के कारण, केवल नदियों के किनारे बसी बस्ती किनारे बसी होने के कारण, जल की बर्बादी को रोकने के कारण। तो सही क्या था हमारा ऑप्शन? वो था नदी, कुएं, कुंड, स्नानागार और बेजोड़ जल निकासी के कारण लेखक ने इसे जल संस्कृति कहा है। मोहनजोदड़ो वो से मिले कुंड की बनावट ही उसके अनुष्ठानिक प्रयोग का प्रमाण माना जाता है। इस कथन से क्या तात्पर्य है? अब उन्होंने क्या बोला, मोहनजोदड़ो में जो कुंड की बनावट है उसके अनुष्ठानिक प्रमाण, मतलब वहां पे बहुत ही अनुष्ठानिक जो है वो कार्य किए जाते थे। तो अब ये जो कथन है इसका क्या तात्पर्य है आपको बताना क्या है। कुंड का उपयोग पवित्र और अनुष्ठानिक रूप से किया जाता होगा। कुंड की बनावट के विषय में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। कुंड एक धर्म विशेष का द्योतक ना होकर संपूर्ण समाज का रूप है। कुंड केवल उच्च वर्ग के प्रयोग हेतु था। तो यहाँ पर इस कथन का तात्पर्य है कि कुंड का उपयोग पवित्र और अनुष्ठानिक रूप से किया जाता था, मतलब जो पूजा पाठ है और जो पवित्र कार्य है उसके लिए इस कुंड का इस्तेमाल किया जाता रहा होगा। सिल्वर वेडिंग कहानी में यशोधर बाबू को बेटे भूषण द्वारा उपहार में ऊनी गाउन किस उद्देश्य से दिया गया था? किस लिए दिया था? उसने कहा था कि सुबह सुबह आप जो जब दूध लेने जाएं तब इस गाउन को पहन कर जाएं, यही इसी उद्देश्य से दिया गया था। पिता की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए, दूध लाने की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर डालने के लिए, अपनी माँ की इच्छा पूर्ति के लिए, पिता को सर्दी लगने से बचाने के लिए। तो किस उद्देश्य से दिया गया था? वो था दूध लाने की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर डालने के लिए। यशोधर बाबू जाते चाहते थे कि ये जिम्मेदारी उनके बच्चों में से कोई ले ले, लेकिन यहाँ पर ऊनी गाउन लाकर उन्होंने ये, उसने ये साबित कर दिया कि नहीं, दूध तो आप ही को लाना है, अब आप ये ऊनी गाउन पहनकर जाया करिए। आने दे अब बस उसे, मैं उसे सुनाता हूँ कि नहीं अच्छी तरह देख। यह कथन किसने व किससे कहा है? जूझ कहानी के आधार पर बताइए। ये कहानी किसने कहा था? अब आने दे उसे, मैं उसे सुनाता हूँ कि नहीं अच्छी तरह देख, ये कथन बोला था दत्ताजी राव ने। ठीक है, क्या है? दत्ता राव ने लेखक के पिता से, दत्ता राव ने लेखक की माता से, लेखक के पिता ने उसकी माता से, या लेखक के पिता ने लेखक से। तो ये कथन किसने बोला है? ये कथन बोला है दत्ता राव ने लेखक की माता से। माँ से बोला था किसके? उनके पिताजी के लिए बोला था।
प्रश्न दस है, टूटे फूटे खंडर सभ्यता और संस्कृति के इतिहास के साथ साथ धड़कती जिंदगियों के अनछुए समयों का भी दस्तावेज होते हैं। कथन का भाव क्या है? अतीत के दबे पांव पाठ के आधार पर सटीक विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, टूटे फूटे जो खंडर होते हैं वो सिर्फ जो है संस्कृति का इतिहास नहीं बताते, वहां के रहने वाले लोगों के बारे में भी हमें बहुत कुछ बताते हैं। तो ये हमें बताना इस कथन का अर्थ क्या है। खंडरों के आधार पर वहां के लोगों के रहने सहने के ढंग और सोच के तरीकों की कल्पना की जा सकती है। खंडरों से कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं की जा सकती। खंडरों के आधार पर प्राप्त की गई जानकारी सदैव अप्रामाणिक होती है। खंडहर किसी सभ्यता का केवल इतिहास होते हैं। तो यहाँ पर इस कथन का अर्थ ये है कि खंडरों के आधार पर वहां के लोगों के रहने सहने के ढंग, सोच के तरीकों की कल्पना की जा सकती है। तो इस तरीके से हमारा ये प्रश्न भी दस प्रश्न हमारे यहाँ सॉल्व हो गए। अब हमारे पास आ रहा है हमारा खंड बा। खंड बा हमारा पूरा वर्णनात्मक है, यानी कि अब हमें डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ सारे उत्तर देने हैं। ठीक है, तो सबसे पहला जो प्रश्न आ रहा है वो है रचनात्मक लेख। क्या दिया है यहाँ पर, दिए गए चार अप्रत्याशित विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग 120 शब्दों में रचनात्मक लेख लिखना है। अब आपको क्या करना है, चार टॉपिक दिए गए हैं, किसी एक टॉपिक पर आपको 120 शब्दों में एक रचनात्मक लेख करना है। ये है हमारा सिक्स मार्क्स। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो चार ऑप्शन है ध्यान से देखिएगा क्या दिया गया है। दिया और तूफान, दूसरा है मेरे मोहल्ले का चौराहा, मेरा प्रिय टाइम पास, एक कामकाजी औरत की शाम। तो यहाँ पर ये चार टॉपिक हमारे पास में मौजूद है। चलिए चार टॉपिक में देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, दिया और तूफान। ठीक, मिट्टी का बना हुआ एक नन्हा सा दिया जब जलता है तो रात्रि के अंधकार से लड़ता हुआ उसे दूर भगाता है, अपने आसपास हल्का सा उजाला फैला देता है। जिस अंधकार में हाथ को हाथ नहीं सूझता उसे भी दिया अपना मंद प्रकाश फैलाकर रास्ता दिखा देता है। हवा का हल्का सा झोंका जब दिए की लौ को कपा देता है तब ऐसा लगता है कि इसके बुझते ही अंधकार फिर छा जाएगा और फिर हमें उजाला कैसे मिलेगा। दिया चाहे छोटा सा हो पर वह अकेला अंधकार से के अंधकार के संसार का सामना कर सकता है। तो हम इस इन, हम इस इंसान जीवन को की राह में आने वाली कठिनाइयों को भी उसकी तरह मुकाबला क्यों नहीं कर सकते। यदि वह तूफान का सामना करके अपनी टिमटिमाती लौ से प्रकाश फैला सकता है तो हम भी हर कठिनाई में कर्मठ बनकर संकटों के घेरे से निकल सकते हैं।
तो दिए के माध्यम से यहाँ पर मनुष्य, इंसान के जीवन में आने वाली मुश्किलों को बताया गया है, ठीक है। मतलब हम हम क्या है, दिया यानी कि हम हैं, हमारे अंदर की हिम्मत होनी चाहिए, और तूफान है, मुश्किलें हैं। तो जब दिया टिमटिमाकर उन तूफान से लड़ सकता है तो हम क्यों नहीं मुसीबतों से लड़ सकते हैं। महाराणा प्रताप ने सब कुछ खो के अपना लक्ष्य प्राप्त करने की ठानी थी। हमारे पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने नन्हे से दिए के समान जीवन की कठोरता का सामना किया था और विश्व के सबसे बड़े गणतंत्र भारत का प्रधानमंत्री प्राप्त पद प्राप्त कर लिया था। हमारे राष्ट्रपति कलाम ने अपना जीवन टिमटिमाते दिए के समान आरंभ किया था, पर आज वही दिया हमारे देश को मिसाइलें प्रदान करने वाला प्रचंड अग्निकुंड है, अग्निपुंज है। उसने देश को जो शक्ति प्रदान की वह स्तयुत है। समुद्र में एक छोटी सी नौका ऊंची तूफानी लहरों से टकराते हुए अपना रास्ता बना लेती है और अपनी मंजिल पा लेती है। एक छोटा सा प्रवासी पक्षी साइबेरिया से उड़कर हजारों लाखों मील दूर पहुंच सकता है, तो हम इंसान भी कठिन से कठिन मंजिल प्राप्त कर सकते हैं। तो देखा ना किस तरीके से दिया और तूफान के माध्यम से हमने जीवन का कितना असली सत्य निकाल के सामने रखा। अब आगे का टॉपिक है हमारे पास में दूसरा, मेरे मोहल्ले का चौराहा। मतलब अब आपके मोहल्ले का चौराहा कैसे लगता है, आप इसको यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। कैसे करेंगे, क्या क्या चीजें मेंशन करेंगे, ये मैं आपको बता रही हूँ। अब आपके चौराहे में जो कुछ हो आप वो लिख सकते हो। देखिए क्या है, मोहल्ले की सारी गतिविधियों का केंद्र मेरे घर के पास का चौराहा है। नगर की चार प्रमुख सड़कें यहाँ से गुजरती हैं, इसलिए इस पर हर समय चहल पहल हलचल बनी रहती है। पूर्व से पश्चिम की ओर जाने वाली सड़क रेलवे स्टेशन की ओर से आती है और मुख्य बाजार की तरफ से जाती है, जिसके आगे औद्योगिक क्षेत्र है। रेलवे स्टेशन से आने वाले यात्री और मालगाड़ियों से उतरा सामान ट्रकों में भर इसी से गुजरकर अपने अपने गंतव्य तक पहुंचता है। उत्तर से दक्षिण की तरफ जाने वाली सड़क मॉडल टाउन और बस स्टैंड से गुजरती है। इस पर दो सिनेमा हॉल और एक व्यापारिक प्रतिष्ठान बने हैं, जहां लोगों का आना जाना लगा रहता है। चौराहे पर फलों की रेहड़ियां, हाँ, कुछ सब्जी बेचने वाले, खोमचे वाले तो सारा दिन जमे ही रहते हैं। चूंकि चौराहे के आसपास घनी बस्ती है, इसलिए लोगों की भीड़ कुछ ना कुछ खरीदने के लिए यहाँ आती ही रहती है। सुबह सवेरे स्कूल जाने वाले बच्चों से भरे रिक्शा और बसें जब गुजरती हैं तो भीड़ कुछ अधिक बढ़ जाती है। कुछ रिक्शाओं में तो नन्हे नन्हे बच्चे गला फाड़कर चिल्लाते, चीखते चिल्लाते सबका ध्यान अपनी ओर खींचते हैं। चौराहे पर लगभग हर समय कुछ आवारा मजनू छाप भी मंडराते रहते हैं, जिन्हें ताक झांक करते हुए पता नहीं क्या मिलता है। मैंने कई बार पुलिस के द्वारा उनकी वहां की जाने वाली पिटाई भी देखी है।
पर इसका उन पर कोई विशेष असर नहीं होता है। वे तो चिकने घड़े हैं। कुछ तो दिन भर नीम के पेड़ के नीचे घास पर बैठ ताश खेलते रहते हैं। मेरे मोहल्ले का चौराहा नगर में इतना प्रसिद्ध है कि मोहल्ले और आसपास की कॉलोनियों की पहचान इसी से है। तो यहाँ पर मोहल्ले में क्या-क्या गतिविधियां होती हैं, सड़कें कहाँ से मिलती हैं, क्या है, सभी कुछ हमने बता दिया। तो इस तरह आप भी अपने मोहल्ले के बारे में लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक मेरा टाइम, मेरा प्रिय टाइम पास। अब आपका प्रिय टाइम पास आपका क्या हो सकता है, आप वो लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, मेरा प्रिय time pass, middle top heading देने के बाद आप लिखेंगे, आज के आपाधापे से भरे युग में किसके पास फालतू समय है, फिर भी हम लोग मशीनी मानव तो नहीं हैं। कभी-कभी अपने लिए निर्धारित काम धंधों के अतिरिक्त हम कुछ और भी करना चाहते हैं। इसे मन सुकून प्राप्त करता है और लगातार काम करने से उत्पन्न बोरियत दूर होती है। हर व्यक्ति को पस, की पसंद अलग होती है, इसलिए उसका टाइम पास का तरीका भी अलग होता है। किसी का टाइम पास सोना है तो किसी का टीवी देखना है, किसी का सिनेमा देखना है तो किसी का उपन्यास पढ़ना है, किसी का इधर उधर घूमना तो किसी का खेती बाड़ी करना है। मेरा प्रिय टाइम पास विंडो शॉपिंग है। विंडो शॉपिंग यानी कि जाकर जगह जगह देखना क्या चीजें हैं। जब कभी काम करते करते मैं ऊब जाता हूं तो मेरा मन कोई काम नहीं करना चाहता, तब मैं तैयार होकर घर से बाहर बाजार की ओर निकल जाता हूं विंडो शॉपिंग के लिए। जिस नगर में मैं रहता हूं वह काफी बड़ा है। बड़े बड़े बाजार, शॉपिंग मॉल्स, डिपार्टमेंटल स्टोर की संख्या काफी है। दुकानों की शो विंडोज सुंदर ढंग से सजे सवरे सामान से ग्राहकों को लुभाते रहते हैं। नए नए उत्पाद, सुंदर कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स का नया सामान, तरह तरह के खिलौने, सजावटी सामान आदि ये इनमें भरे रहते हैं। मैं इन सजी सवरी दुकानों की शो विंडोज को ध्यान से देखता हूँ, मन ही मन खुश होता हूँ, उनकी सुंदरता और उपयोगिता की सराहना करता हूँ। जिस वस्तु को मैं खरीदने की इच्छा करता हूँ उसके दाम का टैग देखता हूँ और मन में सोच लेता हूँ कि मैं इस इसे तब खरीदूंगा जब मेरे पास अतिरिक्त पैसे होंगे। ऐसा करने से मेरी जानकारी बढ़ती है, नए नए उत्पादों से संबंधित ज्ञान बढ़ता है और मन नए सामान को लेने की तैयारी करता है और इसीलिए मस्तिष्क और अधिक परिश्रम करने के लिए तैयार हो जाता है। टाइम पास की मेरी यह विधि उपयोगी है और सार्थक है, जो परिश्रम करने की प्रेरणा देती है, ज्ञान बढ़ाती है और किसी का कोई नुकसान भी नहीं करती। तो खाली विंडो शॉपिंग ही आपके अंदर कितना ज़्यादा ये फीलिंग भर देती है कि हमें ये चीज़ लेनी है और लेने के लिए मुझे अधिक परिश्रम करना पड़ेगा, इसलिए आप परिश्रम के लिए आपको प्रेरित करती है। तो ये ऐसा टाइम पास वाकई बहुत काम का होता है, हमारा मनोरंजन तो कर ही रही है और साथ ही साथ हमारे अंदर ये भावना भी भर रही है।
चलिए नेक्स्ट हमारे पास में जो टॉपिक है वो क्या है, एक कामकाजी औरत की शाम। क्या है, एक कामकाजी औरत की शाम कैसी हो सकती है, कैसे वो काम करती है पूरा दिन और शाम को उसका कैसा टाइम रहता है, ये चीज़। हमारे देश में मध्यवर्गीय परिवारों के लिए अति आवश्यक हो चुका है कि घर परिवार को ठीक प्रकार से चलाने के लिए पति पत्नी दोनों धन कमाने के लिए काम करें और इसीलिए समाज में कामकाजी औरतों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। कामकाजी औरत की जिंदगी पुरुषों की अपेक्षा कठिन है। वह घर बाहर एक साथ संभालती हैं। उनकी शाम तभी आरंभ हो जाती है जब वह अपने कार्यस्थल से छुट्टी के बाद बाहर निकलती हैं। यानी कि ये पूरा दिन काम करने के बाद जब हम ऑफिस से बाहर निकलते हैं तो वहाँ से हमारी शाम शुरू हो जाती है। वह घर पहुंचने से पहले ही रास्ते में बाजार की फल सब्जियां खरीदती हैं, किराने का सामान लेती हैं और लदी फंदी घर पहुंचती हैं। तब तक पति और बच्चे भी घर पहुंच चुके होते हैं। दिन भर की थकी हारी औरत कुछ आराम करना चाहती है, पर उससे पहले वह चाय तैयार करती है। यदि वह औरत संयुक्त परिवार में रहती है तो कुछ और तैयार फरमाइशें भी उसे पूरी करनी पड़ती हैं। चाय पीते पीते वह बच्चों से बड़ों से बातचीत करती है। यदि उस समय कोई घर में मिलने जुलने वाला आ जाता है तो सारी शाम आगंतुकों की सेवा में बीत जाती है। लेकिन यदि ऐसा नहीं हुआ तो भी उसे फिर से बाजार या कहीं और जाना पड़ता है ताकि घर के लोगों की फरमाइशों को पूरा कर सके। लौटकर बच्चों को होमवर्क करने की सहायता देती है और फिर रात के खाने की तैयारी में लग जाती है। कभी-कभी उसे आस पड़ोस के घरों में भी औपचारिकतावश जाना पड़ता है। कामकाजी औरत तो चकरघिन्नी की तरह हर पल चक्कर ही काटती रहती है। उसकी शाम अधिकतर दूसरों की फरमाइशों को पूरा करने में बीत जाती है। वह हर पल चाहती है कि उसे घर में रहने वाली औरतों के समान कभी शाम अपने लिए मिले, पर प्रायः ऐसा नहीं हो नहीं हो पाता, क्योंकि कामकाजी औरत का जीवन तो घड़ी की सुइयों से बंधा होता है। तो एक कामकाजी आपके घर में भी ऐसा कोई होगा जो भाई काम में बिजी रहता होगा, कोई ऐसी लेडी, तो आप भी उनके रूटीन के हिसाब से इस पूरी चीज़ को यहाँ पर बयां कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गए हमारे चार रचनात्मक लेख। अब हम आते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या आठ। किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में हमें देने हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास है हमारी बुक अभिव्यक्ति और माध्यम से तीन प्रश्न प्रस्तुत किए गए हैं, जिसमें से हमें दो प्रश्न करने हैं, साठ शब्दों में लिखने हैं और ये है हमारा थ्री मार्क्स का एक प्रश्न होगा। चलिए ध्यान दीजिएगा। पहला है डेडलाइन का क्या आश्रय है। एक शब्द आता है पत्रकारिता में डेडलाइन, इसका क्या मतलब होता है?
कोई भी समाचार पत्र जिस अवधि के बाद छपता है वह अवधि ही किसी समाचार के लिए डेडलाइन होती है। प्रायः समाचार पत्र 24 घंटे बाद छपते हैं, अतः पिछले 24 घंटे की खबरें ही छपने योग्य होती हैं, उससे पूर्व की सूचनाएं बेकार हो जाती हैं। अतः समाचार पत्रों के लिए 24 घंटे की अवधि डेडलाइन होती है। तो अब आप ऐसे समझो जैसे आ, इस मोस्टली रात के 12 बजे तक जो है वो डेडलाइन रहती है। अभी रात के 12 बजे से लेके दूसरी रात के 12 बजे तक। अब क्या होगा, अभी रात के 12 बजे से लेकर जो चीज़ें घटनाएं घटेंगी वो लेकर पूरा करके दूसरे दिन के जो डेडलाइन है 12 बजे रात की, वो हमारी डेडलाइन है, तब तक वो खबरें छपेंगी। उसके बाद जो है ना फिर वो खबरें नहीं छप सकती 12 बजे के बाद। तो ये 24 घंटे की डेडलाइन दी जाती है कि मतलब डेडलाइन का तात्पर्य यहाँ पर ये हो गया कि 12 बजे तक की जो खबरें हैं वो हम खाली पेपर में छापेंगे, उससे पहले पहले आप सारी खबरें ले आइए और छपवा लीजिए। कविता किस प्रकार बनी, कविता लेखन के संबंध में दो मत क्या हैं, स्पष्ट कीजिए। कविता जाहिर था कि पहले तो हुआ नहीं करती थी, लोग बहुत हर हमारे देखिए हमारे हर त्योहार हर पारंपरिक उसमें गीत हुआ करते थे, तो इन्हीं लोक गीतों से सब प्रभावित होकर जो चीज़ें हैं वो कविता का रूप ली। अब कविता के बारे में दो मत हमारे क्या है, पहली चीज़ है कि इसको जो है हम अभ्यास से नहीं सीख सकते, ये संवेदनाओं के साथ उत्पन्न होती है, आपके अंदर ये क्वालिटी होनी चाहिए। दूसरा मत है कि नहीं, हम इसको जो है अभ्यास करके भी सीख सकते हैं। तो इसको कैसे लिखेंगे देखिए, पारंपरिक लोरियों, मांगलिक गीतों, श्रमिक द्वारा गुनगुनाए लोकगीतों और तुकबंदी में कविता के स्वर मुखरित हो, होते हैं, अतः इसके द्वारा कविता बनी। वाचिक परंपरा से जन्मी कविता आज लिखित रूप में मौजूद है। कविता लेखन के संबंध में दो मत मिलते हैं, जिसमें एक का मानना है कि अन्य कलाओं की तरह कविता लेखन की कला को प्रशिक्षण द्वारा नहीं सिखाया जा सकता, क्योंकि इसका संबंध मानवीय संवेदनाओं से है, जबकि दूसरा मत है कि अन्य कलाओं की भांति प्रशिक्षण के द्वारा कविता को भी सरल बनाया जा सकता है। तो एक मत है कि हम प्रशिक्षण द्वारा सीख सकते हैं, दूसरा का मत है कि हम प्रशिक्षण द्वारा जो है इसको सीख सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ें अलग-अलग मत हमारे सामने प्रस्तुत है। अब हम आते हैं तीसरा प्रश्न है गा, समाचार किसे कहते हैं, समाचार के प्रकारों पर प्रकाश डालिए। अब समाचार किसे कहते हैं पहले हम ये करेंगे, फिर उनके प्रकारों के बारे में बात करेंगे। सॉरी, यहाँ प्रकार नहीं, इसके ककार हैं, यहाँ पर ककार है। hindi में प्रचलित समाचार शब्द अंग्रेजी के न्यूज का पर्याय है। किसका पर्याय है? न्यूज का। न्यूज शब्द, शब्द चार दिशाओं, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, देखिए यहाँ पर क्या है, एन ई एस डब्ल्यू। तो न्यूज का फुल फॉर्म ये जो है ये है कि नामों का संक्षिप्त रूप है। इस तरह समाचार का संबंध चार दिशाओं से होता है, मतलब चारों दिशाओं में जो खबरें हैं वही हमारी न्यूज़ कहलाती है। सामाजिक प्राणी होने के नाते मनुष्य अपने आसपास के समाज एवं देश दुनिया की घटनाओं के बारे में जानने का इच्छुक रहता है। यह जानकारी हमें समाचार के अंतर्गत प्राप्त होती है। समाचार को परिभाषित करते हुए कहा जाता है कि वह सब कुछ जिसे हम कल तक अनभिज्ञ थे, यानी कि हम नहीं जानते थे कल तक जिन चीजों को, जिनके बारे में हमें नहीं पता था, हमारे लिए समाचार है। तत्का, तत्कालिकता एवं नवीन समाचार महत्वपूर्ण गुण हैं। वास्तव में महत्वपूर्ण घटनाओं एवं गतिविधियों का सही एवं पक्षपात रहित विवरण प्रस्तुत करना समाचार, यानी कि जो भी खबरें हैं उन्हें हम पक्षपात न करते हुए और जैसे जैसे वो खबरें हैं वो वैसी ही प्रस्तुत करना ही हमारा क्या कहलाता है, समाचार कहलाता है। अब हम आते हैं समाचार के ककार, जो ककार हम पढ़ते हैं, छह ककार, इनको हम समझेंगे। किसी भी समाचार में छह आधारभूत सवाल होते हैं। कोई भी समाचार ले लो, मेन बेसिक कुछ सवाल होते हैं, उसी से वो समाचार बनता है, जिन्हें hindi में छह ककार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? छह ककार कहा जाता है। अब इन्हें ककार क्यों कहते हैं हम ये भी बताते हैं। तथा अंग्रेजी के पांच डब्लू, अंग्रेजी के क्या पांच डब्लू एवं एक एच कहा जाता है। अंग्रेजी के पांच डब्लू ले लो, यानी अब इसको हम कैसे आपको समझाएं, ये देखिए यहां से समझिए। यहां पर अंग्रेजी के पांच डब्लू हैं, एक दो तीन चार पांच और एक ये एच है, ठीक है। तो अंग्रेजी के पांच डब्लू और एक एच से ही जो है ये छह ककार होते हैं। कैसे? किसी भी समाचार में इन छह ककारों का होना सामान्यतः आवश्यक माना जाता है। ये ककार निम्न है। पहला है क्या, क्या का मतलब व्हाट, अर्थात क्या घटित हुआ। दूसरा है कब, यानी कि व्हेन, अर्थात घटना कब घटित हुई। कहाँ यानी वेयर, अर्थात घटना किस स्थान पर घटी यानी किस स्थान से संबंधित है। कौन यानी हु, अर्थात घटना किससे संबंधित है। क्यों यानी वाई, अर्थात घटना क्यों घटी। और लास्ट है हमारा एक डब एच, कैसे मतलब हाउ, अर्थात घटना कैसे घटित हुई। तो ये हमारे क्या है, छह ककार हैं। इन ककारों पर ही हमारा पूरा समाचार डिपेंड होता है और यही छह ककार हमारे समाचार की उल्टा पिरामिड लेखन शैली में आते हैं। अब आ गए हम प्रश्न संख्या नौ पे। प्रश्न संख्या नौ में देखिए हमारे पास क्या दिया है, निम्नलिखित तीन में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 80 शब्दों में हमें देने हैं। अभी हमें देखिए अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक के हमारे जो प्रश्न आए थे तीन, उसमें से जो दो प्रश्न करने थे वो साठ शब्दों के थे। अब वैसे ही अभिव्यक्ति और माध्यम से हमें तीन प्रश्नों में से दो प्रश्न करने हैं, लेकिन अस्सी शब्दों में करने हैं। अब यहाँ पर एक प्रश्न है हमारा फोर मार्क्स का, यानी कि दो प्रश्न हम करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा एट मार्क्स का। हम्म देखिए ध्यान से, पहला प्रश्न है, समाचार लेखन हेतु आवश्यक तथ्यों का उल्लेख कीजिए। जो समाचार लेखन होते हैं ना, उसके जो आवश्यक तथ्य हैं आपको वो निकाल के रखने। क्या है? समाचार लेखन हेतु निम्न आवश्यक तथ्यों का ध्यान रखना अनिवार्य है। पहला है, समाचार लिखने से पूर्व उसकी पृष्ठभूमि का ज्ञान आवश्यक है। यानी कि हम जिस भी टॉपिक पे समाचार लिखने जा रहे हैं उसकी जो बेस नॉलेज है हमें वो अच्छे से होनी चाहिए। समाचार प्राप्त होने के बाद उससे संबंधित अनेक पक्षों एवं तथ्यों को समाहित कर समग्रता के साथ लिखना चाहिए। मतलब समाचार हमने प्राप्त हो लिया, उसके बाद उससे रिलेटेड कई सारे पक्ष होते हैं, कई सारे तथ्य होते हैं, उन सभी को लेकर आपस में जोड़िए और जोड़ने के बाद फिर उसको लिखिए। समाचार लेखन में चार सकारों का ध्यान रखना चाहिए। अब सकार क्या होते हैं ध्यान दीजिए। सकार मतलब चार सा, जैसे सत्यता, स्पष्टता, संक्षिप्तता और सुरुचि, ये होते हैं सकार। मतलब सत्यता समाचार सच्चाई का आधारित होना, यानी कि समाचार में जितनी भी हम खबर दे रहे हैं उसमें सत्यता होनी चाहिए, मतलब सब सच होना चाहिए। स्पष्टता, समाचार अपने अर्थ को सरलता से समझा सके, जो भी हम समाचार लिखें दूसरा पढ़ने वाला उसको स्पष्ट तौर से समझ सके, ये ये भी होना चाहिए। तीसरा है संक्षिप्तता, समाचार को अति विस्तार से बचाना चाहिए। मतलब जो समाचार है उसे आप कम शब्दों में लिखिए, स्पष्ट लिखिए, लेकिन जबरदस्ती का उसको विस्तार करने की जरूरत नहीं है कि उसको आप विस्तार करते जा रहे हो, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट है सुरुचि, समाचार की भाषा शैली एवं प्रस्तुति रोचक होनी चाहिए। अब जब उसकी भाषा शैली आप अच्छी करेंगे तो सामने वाला रुचि के साथ पढ़ेगा, इंटरेस्ट के साथ पढ़ेगा। तो इसीलिए अगर आप भाषा बहुत मुश्किल लिख देंगे तो सामने वाले समझ नहीं आएगा, वो नहीं पढ़ेगा, है ना। तो हमेशा भाषा सरल होनी चाहिए। अब दूसरा है हमारे पास, समाचार अनुच्छेदों में विभाजित होना चाहिए, मतलब पैराग्राफ में होना चाहिए। अनुच्छेद ना तो अधिक बड़े हों तथा ना ही अति संक्षिप्त या लघु होने चाहिए, ना ही बहुत बड़े हों और ना ही बहुत छोटे हों। एक अनुच्छेद में यथासंभव एक ही आयाम का पक्ष होना चाहिए। एक पैराग्राफ में आप एक ही के बारे में बात करेंगे, ये नहीं कि एक पैराग्राफ में आपने चार चीजों को संबंधित वहां पर कर दिया। समाचार के शब्दों की पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए, उसमें एक ही शब्द को आप बार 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 मत इस्तेमाल करिएगा, नहीं तो ये बोरियत हो जाती है उसको पढ़ने में। समाचार की भाषा में समासिकता का गुण विद्यमान होना चाहिए, यानी कि आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करिए जो बहुत लंबे ना होकर छोटे हों। जैसे हम समास बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, आ, क्या कहते हैं, समास में हम लंबे लंबे शब्दों को छोटा करके लिखते हैं, तो वही समासिकता बताइए, यानी कि आप बहुत बड़े बड़े वाक्यों को ना बनाकर उन्हें छोटा करके जितना छोटा आप लिख सकते हो उनको लिखना चाहिए। समाचार लेखन में शब्दों का निरर्थक प्रयोग नहीं करना चाहिए, मतलब बेकार में जो जो इन शब्दों का कोई अर्थ नहीं है, इस तरह के शब्दों के इस्तेमाल से हमें बचना चाहिए।
अब आते हैं दूसरा प्रश्न, कविता लेखन के लिए किन बातों का ज्ञान होना आवश्यक है? हम जो कविता लेखन लिखते हैं इसके लिए हमें किस चीज़ का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है? कविता लेखन के लिए निम्नलिखित बातों का ज्ञान होना जरूरी है। पहला है, कम शब्दों में अपनी बात कहने की क्षमता होनी चाहिए, मतलब कम से कम शब्दों में हम ज़्यादा से ज़्यादा बात बोल सकें। कविता लिखते समय कम से कम शब्दों में अपनी बात कहने की क्षमता होनी चाहिए। दूसरा है, समय विशेष की प्रचलित प्रवृत्तियों की जानकारी होनी चाहिए, मतलब जिस समय में जो चीज़ें प्रचलित हैं हमें उसका अच्छी तरीके से ज्ञान होना चाहिए, तभी हम उस समय के वहाँ के हिसाब से कविताओं को लिख पाएंगे और लोगों को पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा। कविता समय विशेष में की उपज होती है, उसका स्वरूप समय के साथ साथ बदलता रहता है। अतः कविता लेखन के लिए आवश्यक है कि किसी समय विशेष की प्रचलित प्रवृत्तियों की ठीक ठाक यानी उचित जानकारी होनी चाहिए। अब मान लीजिए इस समय अगर कोई कविता लिखी जाएगी तो किस चीज़ों पर लिखी जा सकती है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर किसी युद्ध के समय कोई कविता लिखी जाएगी तो युद्ध से संबंधित रहेगी। अब जैसे स्वतंत्रता के समय लिखी गई तो स्वतंत्रता से संबंधित थी। आज के समय में अगर लिखी जाएगी तो आज की जैसे समस्या है, आप आपकी वैश्विक समस्या ग्लोबल वार्मिंग थी। कोरोना के समय में लिखी गई तो कोरोना से संबंधित ही बहुत सारी कविताएं लिख दी गई। तो इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि जो चीज़ें जिस समय प्रचलित चल रही हैं हमें उसकी जानकारी होनी चाहिए। फिर है नवीन दृष्टिकोण, नया आपका पॉइंट ऑफ व्यू। कविता लेखन के लिए नवीन दृष्टिकोण का होना अत्यंत आवश्यक है, इसके बिना कविता लेखन संभव नहीं है, क्योंकि जो पॉइंट ऑफ व्यू कविता लेखन के लिए चला आ रहा है आप उसी को लेकर अगर कविता लिखोगे तो वो बोरियत खड़ी कर सकता है, लोगों में इंटरेस्ट पैदा नहीं करेगा। आप एक नई आप नए कवि हो तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी नया होना चाहिए और तभी आप नई कविता का निर्माण कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहानी लिखते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, स्पष्ट कीजिए। जब हम कहानी लिखते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? कहानी लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहले, कहानी का आरंभ आकर्षक होना चाहिए ताकि पाठक का मन उसमें रम सके। मतलब आप जो स्टार्टिंग है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग रखो ताकि जो पढ़ रहा है उसको इंटरेस्ट आए और वो आगे तक उसे कर सके। दूसरा है, कहानी में विभिन्न घटनाओं और प्रसंगों को संतुलित विस्तार देना चाहिए। किसी प्रसंग को ना अत्यंत संक्षिप्त लिखें और ना ही अनावश्यक रूप से विस्तृत करें। मतलब उसमें जितनी भी घटनाएं घट रही हैं, ऐसा ना हो किसी को आपने बहुत लंबा कर दिया और दूसरी जो घटना है उसको आपने छोटा कर दिया। नहीं, कहानी लिखते समय हर घटना, हर प्रसंग को आप इक्वल वे में डिवाइड करिए, सभी के बारे में बराबर बराबर लिखिए। कहानी की भाषा सरल, स्वाभाविक तथा प्रभावमयी होनी चाहिए, जिससे क्लिष्ट शब्द तथा लंबे वाक्य नहीं होने चाहिए। भाषा सरल हो, उसमें बिल्कुल भी मुश्किल शब्दों का इस्तेमाल नहीं करिए, लंबे लंबे वाक्यों का इस्तेमाल नहीं करिए, छोटे वाक्य, सरल शब्द को का इस्तेमाल आपको करना है।
अब हम आते हैं प्रश्न संख्या 10 पे। प्रश्न संख्या 10 में क्या है? काव्य खंड पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर 60 शब्दों में देने हैं। अब हमारी बुक है आरोह, उस आरोह बुक में से हमारा जो काव्य खंड है उस पर आधारित तीन प्रश्न पूछे गए हैं। हमें सिर्फ दो प्रश्न यहाँ पर करने हैं। ये कितना होगा हमारा? थ्री मार्क्स का एक प्रश्न, यानी कि प्रश्न संख्या दस हो गया हमारा सिक्स मार्क्स का। यहाँ पर देखिए क्या है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के आलोक में कवि की गति में शिथिलता और हृदय में विहलता के कारणों को स्पष्ट कीजिए। दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में क्या है, वो भी जल्दी घर पहुंचना चाहता है, लेकिन वो कुछ सोच कर जो है उसके पैर शिथिल यानी कि रुक जाते हैं और मन घबराने लगता है। कारण क्या है, सभी अपने घर पहुंचना चाहते हैं क्योंकि कोई ना कोई उसके घर में इंतजार कर रहा है, लेकिन कवि किसके लिए घर पहुंचे, क्योंकि उसके घर में उसका कोई इंतजार नहीं कर रहा, इसीलिए उसके पैरों में शिथिलता यानी कि वो जल्दी नहीं चलता, रुक जाता है और मन भी दुखित हो जाता है। कवि कहता है कि दिन ढलने पर जब वह घर की ओर कदम बढ़ाता है तो उसे यह देखकर सुखद अनुभूति होती है कि अपने अपने प्रतीक्षारत प्रियजनों से मिलने के लिए व्याकुल जीव थकावट के बावजूद कितनी स्फूर्ति से घर की ओर जा रहे हैं। उनके मन में विचार उठता है कि उसकी प्रतीक्षा तो कोई नहीं करता, उसके लिए तो कोई व्याकुल नहीं होता। इस विचार से मन में आते ही उसकी गति शिथिल हो जाती है और वह धीरे धीरे कदम बढ़ाते हुए अपने घर की ओर अग्रसर होता है, क्योंकि उसका कोई इंतजार नहीं कर रहा, इसलिए वो ऐसा बिहेव करता है। दूसरा प्रश्न है, पतंग शीर्षक की सार्थकता को स्पष्ट कीजिए। हमने जो कविता पढ़ी थी पतंग, तो पतंग के जरिए हमने क्या देखा था कि बच्चे किस तरीके से जो है वो पतंग के पीछे भागते हैं और बच्चों की कोमलता, ये सब चीज़ें हमने इस कविता में देखी थी। अब इस पतंग जो शीर्षक लिया गया है, क्या ये कविता के साथ एकदम सही है, क्या इसका शीर्षक सही नहीं है, कुछ और हो सकता था? तो आपको यहाँ पर जो पतंग शीर्षक दिया गया है इसकी सार्थकता को सिद्ध करना है कि नहीं, ये एकदम सही शीर्षक लिया गया है। आलो कवि आलोक धनवा ने पतंग को एक प्रतीक के रूप में चित्रित किया है। पतंग के चारों ओर किशोरों की टोली घूम रही थी। इन बच्चों से ही कवि जीने की शैली सीख रहा है। कैसे? अतः पतंग ही केंद्र में है, पतंग मन की उड़ान भी है, यह प्रतीक है सपनों से भरे मन द्वारा ऊंचाइयों को छूने का। अतः इस कविता के लिए पतंग से अधिक उपयुक्त और कोई शीर्षक हो ही नहीं सकता। अब देखिए क्या है, एक पतंग है, उस एक पतंग के पीछे बच्चे कितनी अच्छे से भाग रहे हैं, ठीक है। भागते समय उनके अंदर ना डर है, ना ही कोई दर्द है, बस वो उस पतंग को पाना चाहते हैं। तो उसी तरीके से उन्होंने यहाँ पर ही बताया है, पतंग को हमारी उच्चाकांक्षाएं रखा है, मतलब ऐसी चीज जिसे हम प्राप्त करना चाहते हैं। अब प्राप्त करने के लिए बहुत सी मुश्किलें आती हैं, लेकिन उन मुश्किलों को दरकिनार करते हुए हमें उसे पाना है। तो यही चीज हमें ये कविता सिखाती है। अब चूंकि पतंग के माध्यम से इसको बताया गया है, इसलिए इस कविता का नाम अगर शीर्षक पतंग रखा गया है तो वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि ने भोर के नभ की पवित्रता, निर्मलता तथा उज्ज्वलता को किन रूपों में स्पष्ट किया है? अब पवित्रता, निर्मलता, अब जैसे राख से लीपा हुआ चौका, ठीक है, के सिल पर पीसी हुई केसर, तो ये सभी क्या है, कहीं ना कहीं हमें पवित्रता को बताती है, उज्ज्वलता को बताती है। तो यही उपमान उन्होंने लिए हैं, आप उनको बताओगे। उषा कविता में कवि ने भोर के नभ की पवित्रता, निर्मलता तथा उज्ज्वलता को विविध बिंबों एवं प्रतीकों के माध्यम से दर्शाया है। अब विभिन्न प्रतीक क्या है, देखिए, राख से लीपा हुआ चौका पवित्रता का प्रतीक है। नील जल में किसी की गौर झिलमिल देह से निर्मलता तथा काली सिल से जरा से लाल केसर से धुल गई हो, इसमें उज्ज्वलता बताई है। तो देखिए कैसे है, जो नील जल में जो देह थी वो क्या थी, निर्मलता थी, और सिल पर क्या उन्होंने बताया, वो हमारी उज्ज्वलता का प्रतिबिंब है। भोर के नभ के बदलते सौंदर्य को कवि ने जनजीवन की गतिशीलता तथा मानवीय गतिविधियों से हो रहे परिवर्तनों के रूप में बताया। तो यहाँ पर जो मानव जो क्रियाएं करते हैं उसके माध्यम से उन्होंने ये बताने का प्रयास किया है कि, कि जैसे प्रकृति गतिशील है वैसे ही मनुष्य भी गतिशीलता के साथ अपने दिन की शुरुआत कर रहा है। अब आते हैं हम अपने प्रश्न संख्या 11 पे। प्रश्न संख्या 11 में क्या पूछा गया, काव्य खंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में देना। देखिए अब हमें फिर काव्य खंड से ही प्रश्न दिया गया है, लेकिन इस बार क्या है, सिर्फ 40 शब्दों में हमें इसको देना है। तो ध्यान दीजिएगा क्या है पहला प्रश्न, विप्लव के बादल की घोर गर्जना का धनी लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है, बादल राग कविता के आधार पर बताइए। विप्लव अर्थात क्रांति यानी बदलाव के जो बादल होते हैं वो जब आते हैं तो धनी लोगों पर क्या प्रभाव बताया है इस कविता में, आपको ये लिख करना है। हुँ? समाज का धनी वर्ग प्रभुत्वशाली यह है। यह वर्ग पूंजीवादी तथा सामंती है, इसे किसी भी प्रकार के सामाजिक परिवर्तन से भय होता है। मतलब कोई भी तरह समाज के घेरे में अगर कोई भी परिवर्तन आएगा तो उसे डर लगेगा ही। यह वर्ग शोषण की बुनियाद पर टिका होता है, मतलब शोषण की बुनियाद मतलब ये सामंती और पूंजीवादी वर्ग क्या है, वो जो कमजोर लोग होते हैं, मजदूर लोग होते हैं, श्रमिक लोग होते हैं, उनका शोषण करते हैं और मतलब मतलब ज्यादा से ज्यादा काम करा के बस अपना धन कमाना चाहते हैं।
कमजोर, वंचित या पिछड़े लोग इनके शिकार बनते हैं। लेकिन जब दबी कुचली जनता अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने लगती है तो शोषक वर्ग भयभीत हो उठता है। तो अब विप्लव के बादल अर्थात बादल बदलाव क्या होगा, ये लोग जो अभी तक शोषण झेल रहे थे जो वर्ग, वो क्या होगा, वो क्रांति कर देते हैं, वो आंदोलन शुरू कर देते हैं। तो इसका असर किस पे पड़ेगा, धनी वर्ग पे पड़ेगा, जाहिर सी बात है। विप्लव के बादल जब घोर गर्जना करते हैं तो धनी वर्ग अपनी विनाश, मृत्यु तथा लुटने की आशंका से ग्रस्त हो जाता है। उन्हें लगता है कि अब हमारा जो है गड़बड़ टाइम शुरू हो रहा है। ऐसा धनी वर्ग अपने महल के शयन कक्ष में भी भयभीत दिखता है। उसे अपने अस्तित्व तथा शोषण की प्रक्रिया के अंत का बोध कांपने के लिए विवश कर देता है। अब उसे डर लगने लगता है कि अब कहीं ना कहीं हमारा अंत शुरू हो जाएगा, हम इतना शोषण करते आए हैं कि अब वो लोग जागरूक हो गए हैं, अब वो हमारी बात को नहीं मानेंगे, तो हम जो अभी तक जितना अर्न कर रहे थे अब हमारा वो साम्राज्य समाप्त होने पर आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि शमशेर बहादुर सिंह के अतिरिक्त अन्य किन प्रसिद्ध कवियों ने प्रातः काल के सौंदर्य को अपनी कविता का विषय बनाया है, चर्चा करिए। ऐसे बहुत से कवि हैं जिन्होंने प्रातः काल को सौंदर्य बताया। तो आपने अपने जो, जो भी अभी तक आपने पढ़ी है पिछले क्लासेस में, उसमें से किसी का भी आप नाम ले सकते हो। तो यहाँ पर देखिए क्या है, कवि शमशेर बहादुर सिंह ने उषा कविता में प्रातः काल के सौंदर्य को स्पष्ट किया है। इसके अतिरिक्त जयशंकर प्रसाद तथा अज्ञेय ने भी प्रातः काल की गतिविधियों तथा परिवर्तनों को स्पष्ट करने वाली कविताएं लिखी हैं। जयशंकर प्रसाद ने प्रसिद्ध कविता वीति विभावरी जागरी, ये भी हमने पढ़ी है, में उषा काल का मानवीयकरण कर इसे एक नया रूप दिया है। प्रसाद के उपमान भी ग्रामीण परिवेश से जुड़े हुए हैं, मतलब उन्होंने जितने भी उपमान दिए हैं वो क्या है, सभी गांवों से जुड़े हुए चीजों को हमें दिया था। अज्ञेय ने सूर्य को बावरा अहेरी कह प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति दी है। यह आलोक का प्रतीक है, जहां आलोक की लाल लाल किरणें नवीन ज्ञान विज्ञान की प्रतीक हैं। इस प्रकार शमशेर प्रसाद तथा अज्ञेय की कविताएं प्रातःकाल के सौंदर्य को प्रतीक एवं बिंबों के साथ स्पष्ट करती हैं। तो अब जब से इस तरीके के अगर क्वेश्चंस आते हैं ना, तो इसके लिए आपको काव्य की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। अक्सर पूछ लेते हैं, तो जैसे काव्य में कौन से कवि ने किस टॉपिक पे लिखा है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि अभी तक आप नाइन, टेंथ, इलेवेंथ में जितने भी बुक्स पढ़ते आए हैं hindi से रिलेटेड, वो क्या क्या है, तो वो आपको अच्छे से उसकी नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप काव्यांश में लक्ष्मण के प्रति राम के प्रेम के कौन-कौन से पहले अभिव्यक्त हुए हैं? तो जब क्या होता है, लक्ष्मण जी जो है वो बेहोश पड़े हुए हैं हैं, अब राम विलाप कर रहे हैं। अब जब वो विलाप कर रहे हैं तो लक्ष्मण के प्रति राम का कौन कौन सा पहलू प्रेम का निकल के आया है, ये आपको बताना है। तो देखिए क्या है, लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप कविता में लक्ष्मण के प्रति श्री राम के प्रेम की हृदय स्पर्शी अभिव्यक्ति हुई, क्योंकि राम जी एकदम एक नॉर्मल इंसान की तरह विलाप कर रहे थे, जैसे एक सामान्य जनसाधारण रोता है किसी अपने प्रियजन के बिछड़ जाने पर, वैसे ही वो विलाप कर रहे थे। यहाँ श्री राम का मानवीय रूप दृष्टिगत होता है। वे साधारण मानव की तरह अधीर होते हैं तथा कहते हैं कि उन्हें यदि ज्ञात होता कि वन में भाई का विछोह होगा तो वे पिता को दिए गए वचन वचन का भी पालन नहीं करते। उन्हें लगता कि अगर उन्हें पता होता कि वन में आके मैं भाई से बिछुड़ जाऊंगा तो पिता ने को जो वचन दिया था कि मतलब मैं वन जाऊंगा तो मैं उनका पालन नहीं करता और मैं कभी वन आता ही नहीं। वे कहते हैं संसार में पुत्र स्त्री आदि को एकाधिक बार मिल सकते हैं, मतलब पुत्र कई बार पैदा हो सकते हैं, पत्नी एक नहीं है तो दूसरी हम ब्याह सकते हैं, लेकिन भाई हमें बार बार नहीं मिलता। परंतु सहोदर भाई पुनः नहीं मिलता। वे कहते हैं कि लक्ष्मण के बिना वे कौन सा मुंह लेकर अयोध्या जाएंगे। इन पंक्तियों में श्री राम के आंतरिक व्यथा का मर्म स्पर्शी चित्रण चित्रण हुआ है। तो मतलब वो कितना ज्यादा दुखित हैं, ये सारी चीजें हमें इसमें देखने को मिली हैं। अब हम आ गए अपने प्रश्न संख्या 12 पे। तो प्रश्न संख्या 12 और 13 हमारा गद्य खंड से संबंधित है। तो 12 में हमारे पास है गद्य खंड पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर हमें 60 शब्दों में देने हैं। तो आरोह बुक का जो गद्य खंड है उन उन अध्यायों में से हमारे सामने तीन प्रश्न रखे गए हैं। तीन में से दो प्रश्न करने हैं लेकिन 60 शब्दों में लिखने हैं। और ये प्रश्न है हमारा 3 मार्क्स का एक रहेगा, यानी कि प्रश्न संख्या 12 हमारा हो गया 6 मार्क्स का। हम्म चलिए देखिए पहला प्रश्न देखते हैं, क्योंकि तीन प्रश्न है तो तीन में से दो करने हैं। पहला प्रश्न है, भक्तिन अच्छी है यह कहना कठिन है, महादेवी वर्मा के इस कथन की सोदाहरण समीक्षा कीजिए। भक्तिन अच्छी है सारे काम में, लेकिन हर चीज में अपनी मनमानी, हर चीज को अपनी तरह से मोड़ना बताना, ये उसके अंदर की क्वालिटी थी। तो कभी कभी महादेवी वर्मा खुद ही कंफ्यूज हो जाती थी कि वो अच्छी है कि बुरी है। क्या है भक्तिन अच्छी है यह कहना कठिन इसलिए है क्योंकि भक्तिन में दुर्गुणों का अभाव नहीं है, ऐसा नहीं कि उसके अंदर दुर्गुण नहीं है। लेखिका ने भक्ति के दुर्गुणों को स्पष्ट करते हुए कहा है कि वह सत्यवादी हरिश्चंद्र नहीं है, क्योंकि वह लेखिका के इधर उधर पड़े पैसों को भंडार गृह की किसी भी मटकी में रख देती है। पूछने पर वह इसे संभाल कर रख देने का तर्क देती है। वह सत्य असत्य की अपनी ही परिभाषा, मतलब हर चीज को अपनी तरफ से वो मोड़ लेती है। घर में इधर उधर पड़े पैसों को मटकी में रख देना वह चोरी नहीं मानती, कि मतलब कहीं पैसे पड़े उठाए और मटकी में डाल दे, उसको वो चोरी नहीं कहती, उसे क्या बोलती है, संभाल के रखना।
उसका तर्क है वह ऐसा पैसों को संभाल कर रखने से उद्, के उद्देश्य से करती है कि मतलब पैसों को हमने संभाल के रखा। इसके अलावा वह लेखिका को प्रसन्न करने के लिए किसी बात को इधर उधर घुमाकर कहती है। प्रसंग एवं समय के अनुसार वह मूल तथ्यों को जोड़ घटाव कर देती है। इसे सामान्य लोग झूठ कहते हैं। भक्तिन सभी बातों एवं कामों को अपनी सुविधा के अनुसार ढालने में निपुण है। तो यहाँ पर जहाँ वो हर चीज करने में निपुण है, वहीं दूसरी तरफ वो हर चीज को अपनी तरह अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कर लेती है। अब जैसे उसमें एक चीज और उन्होंने बताया था, वो एक विधवा थी तो हमेशा मुंडन कराती थी हफ्ते में एक बार, तो ये चीज़ गलत थी। जब भक्तिन टोक क्या कहते हैं महादेवी वर्मा टोकती है तो वो ये चीज़ कह देती है कि भाई ऐसा वेदों में लिखा है। तो ये चीज़ मतलब उसको हर चीज़ जो है वो अपने तरीके से सही साबित करने के लिए वो तर्क देती थी। तो ये चीज़ कहा जा सकता है कि दुर्गुण उसके अंदर भी थे, तो वो अच्छी है ये कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि उसके अंदर भी कहीं ना कहीं बुराइयां थी। लेखक के अनुसार बाजार का जादू व्यक्ति के मन मस्तिष्क पर किस प्र, प्र, प्रकार प्रभाव डालता है? बाजार के जादू के प्रभाव से बचने का क्या अभाव, क्या उपाय है? अब हमारे मन मस्तिष्क पे जादू कैसे चलता है? आंखों के माध्यम से चलता है। हम बाजार जाते हैं, इतनी चकाचौंध देखते नहीं, हमें ये लेना है, हमें वो लेना है, वो लेना है, ये सब क्या आंखों के माध्यम से। और जब हमारी जेब भरी हो तब तो ये प्रभाव हमारे सर चढ़ चढ़ के बोलता है। अब इससे उपाय क्या है? जब जाइए तो अपना मन भर कर जाइए, तात्पर्य मतलब लिस्ट बनाकर जाइए। तो ऐसे कई उपाय हमें इस पाठ में बताए गए हैं। क्या है देखिए, बाजार में एक गहरा जादू है। यह जादू व्यक्ति के मन मस्तिष्क पर उसी प्रकार प्रभाव डालता है जिस प्रकार चुंबक का जादू लोहे पर चलता है। जब व्यक्ति की जेब भरी होती है और मन खाली, यानी कि जेब भरी है यानी हमारे पास पैसा है मगर हम कुछ बगैर सोचे चले जाएं बाजार में, तो जादू का असर खूब चलता है, तब जादू चलता है खूब। कहने का तात्पर्य जेब में तो पैसा है मगर हमें क्या खरीदना है ये सोचकर हम बाजार नहीं गए, तो हम फालतू की चीजें ले लेंगे ना, तो तब जादू चलता है। जेब खाली और मन भरा नहीं होने पर भी इस पर भी उसका जादू चल जाता है। अब क्या है, जेब खाली है और मन भरा है लेकिन तब भी वो जादू चल जाएगा, तब थोड़ा असर कम करेगा लेकिन चलेगा तब भी। इस प्रभाव से बचने के लिए हमें बाजार में तब जाना चाहिए जब हमारा मन खाली ना हो, मतलब बाजार में हम तब जाएं जब हमारी जरूरत हो। फालतू में बाजार में जाओगे तो फालतू की खरीदारी करोगे। जिस प्रकार यदि गर्मी में पानी पीकर बाहर जाएं तो लू लगने की संभावना कम रहती है, उसी प्रकार यदि आपका मन लक्ष्य से भरा हो तो आप बाजार में अपना सुख ढूंढ ही लेंगे और बाजार आपको तंग नहीं करेगा। अर्थात जब हमें पता हो कि हमें इतना सारा, हमने लिस्ट बना ली, हमें इतना सारा सामान चाहिए और हम पहुंच जाते हैं बाजार में, तब क्या है, हमारा मन टारगेट पे है कि इस दुकान में ये मिलेगा हम यहाँ जाएंगे, उस दुकान में वो मिलेगा हम वहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, वहाँ। इतना करने के बाद हमारी जेब खाली हो जाएगी, हम थक जाएंगे और बाजार हमें तंग नहीं करेगा और हम अपनी ज़रूरत का सामान लेकर ही घर आएंगे। ये बचने का एकदम सही उपाय है, अर्थात मन को भर के जाना, अर्थात लिस्ट बनाकर जाना, अपनी ज़रूरत की चीज़ों को हम खरीद के लेके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है गा, इंद्र सेना पर पानी फेंके जाने पर लेखक की मान्यता को जीजी कैसे छिन्न भिन्न कर देती है, स्पष्ट कीजिए। अब इंद्र सेना, जब चारों तरफ सूखा पड़ा है, बारिश नहीं हो रही है, इस कंडीशन में इंद्र सेना आई और सब लोग अपने घर का बचा हुआ पानी डाल रहे हैं, तो ये लेखक को एक तो बर्बादी लगी और दूसरा ये अंधविश्वास लगा। इस कारण से वो इंद्र सेना पे पानी डालने के लिए मना कर देते हैं। तो जीजी इस पे गुस्सा हो जाती हैं और लेखक भी गुस्सा हो जाते हैं, लेकिन बाद में जीजी उन्हें समझाती हैं और समझाते हुए कुछ तर्क देती हैं। क्या तर्क देती हैं कि जैसे हम बुआई करते हैं, हम गेहूं, कुछ अच्छे गेहूं बोते हैं तो हमें अच्छा बढ़िया मिलता है, एक तर्क उन्होंने वो दिया। उन्होंने बोला जो हम अपनी प्रिय चीज़ दान करते हैं तो वो हमें बहुत ज़्यादा मिलती है। तो इस तरह के कुछ तर्क उन्होंने दिए थे, उनको आप यहाँ पर लिखेंगे। क्या है देखिए, लेखक इस बात से दुखी होता है कि जहां चारों ओर पानी की इतनी कमी है, वहीं लोग बड़ी कठिनाई से इकट्ठा किया हुआ पानी इंद्र सेना के लड़कों पर फेंक कर बर्बाद कर रहे हैं। लेखक को यह बात कतई बुद्धिमानी की नहीं लगी, लेकिन उसकी इस उलझन को उसकी जीजी ने सुलझाते हुए इस कृत्य के पक्ष में अग्रलिखित तर्क दिए। मतलब अब उसको उलझन था, उसे लग रहा था ये सारी गलत है, तब भी वो तर्क देती हैं। अब उस उलझन को सुलझाने के लिए क्या तर्क देती हैं? पहला तर्क, जब हम किसी से कुछ पाना चाहते हैं तो पहले हमें कुछ चढ़ावा चढ़ाना पड़ता है। पानी फेंक कर वस्तुतः पानी का अर्ध चढ़ाया जा रहा है, मतलब हम कुछ पाना चाह रहे हैं तो हमने किसी को दान दिया है, उस तरह पानी चाह रहे हैं तो हम पानी का अर्ध जलाएंगे तो वो पानी हमको वापस मिलेगा। दूसरा, मनुष्य को पहले त्याग करना चाहिए, इसके पश्चात फल की आशा यानी कि कामना करनी चाहिए। त्याग उसी वस्तु का मान्य होता है जिसकी त्याग करने वाले को बहुत आवश्यकता होती है। पानी के साथ भी यही तर्क है। तो उन्होंने बोला जब हम त्याग करते हैं तभी हमें अपनी मनचाही वस्तु मिलती है, और त्याग या दान हमें अपनी मनचाही वस्तु का ही करना चाहिए, अर्थात जिसे हम पाना चाहते हैं हमें उसी का दान करना चाहिए। जैसे इस समय हमें पानी चाहिए तो हम पानी का दान कर रहे हैं और तो हमें पानी मिलेगा। तीसरा उन्होंने दिया, खेतों में अच्छी फसल पाने के लिए पहले उसमें अच्छे बीजों को डालना होता है। पानी पाने के लिए, इच्छा पूर्ति के लिए भी बीज रूप में पानी ही बुआई करनी आवश्यक है, अन्यथा पानी की अच्छी फसल नहीं मिलेगी। इंद्र सेना के सदस्यों पर पानी फेंका जाना वस्तुतः पानी की बुआई ही है, जिसके बदले इंद्र कई गुना पानी, कई गुना अधिक पानी हमें लौटाते हैं। तो कहने का तात्पर्य यहाँ क्या है कि जैसे किसान खेत में बीज बोता है और उसके फलस्वरूप उसे बहुत अच्छी फसल मिलती है, उसी तरह हम यहाँ पर पानी की बुआई कर रहे हैं, पानी फेंक कर इंद्र सेना पर हम पानी की बुआई कर रहे हैं और इसके बदले हमें बहुत सारा पानी वापस में मिलेगा।
हम यदि लेखक के स्थान पर होते तो जीजी के तर्क सुनकर हम भी चुप रहते। जो तर्क दिया वो एक्चुअली में सही है, हम भी चुप रहते, क्योंकि तर्क करने से तो जीजी शायद ही कुछ समझ पाती, पर उनका दिल अवश्य दुखता। इसी कारण उनका स्नेह हमारे प्रति घट जाता। लेखक की भांति हम भी जीजी के प्यार और सद्भाव को खोना नहीं चाहते। इसी कारण से बहुत सी बेतुकी परंपराएं अभी भी हमारे देश में जकड़े हुए हैं। तो यहाँ पर हर व्यक्ति जो हम किसी भी बड़े बुजुर्ग से अगर आप बात करो तो आपको जो तर्क में उत्तर मिलेगा ना, उसका उत्तर आप नहीं दे पाओगे। इसके दो कारण हैं, क्योंकि वो तर्क जो देते हैं वो बहुत सॉलिड देते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर वो रहती है कि हमारा उनके प्रति प्रेम और सद्भाव इतना ज़्यादा रहता है कि हम तर्क करके उनके मन को दुखाना नहीं चाहते। तो ये चीज़ें हमने इस पार्ट में भी देखी थी। अब आते हैं हम नेक्स्ट है हमारा प्रश्न संख्या तेरह और ये हमारे प्रश्न पत्र का आखिरी प्रश्न है। क्या है यहाँ पर अब हमारे पास फिर गद्य खंड से तीन प्रश्न प्रस्तुत हैं। हमें सिर्फ दो प्रश्न करने हैं और दोनों ही हमें कितने करने हैं, चालीस शब्दों के करने हैं। एक प्रश्न हमारा है टू मार्क्स का, तो यहाँ ये हमारा प्रश्न संख्या तेरह हो जाएगा चार मार्क्स का। तो तीन प्रश्न है, दो करेंगे। पहला प्रश्न है देखिए, लोगों के मुंह में अनायास ही निकल पड़ता, वाह बाप से से भी बढ़कर निकले ये दोनों बेटे। पाठ में यह पंक्ति किसके संदर्भ में और किस लिए कही गई है? तो ये पाठ है हमारा पहलवान की ढोलक। अब उसके दोनों बेटे जो हैं वो भी पहलवान बनते हैं, अच्छी कुश्ती करते हैं, तभी ये बात कही गई थी। तो क्या है, पहलवान लुट्टन सिंह अब राज पहलवान था। पूरे नगर में उसकी बराबरी का कोई पहलवान नहीं था। उसके दो पुत्रों को जो उसके कद और काठी के ही थे देखकर सभी वाहवाह किया करते और कहते ये दोनों भावी राज पहलवान होंगे। तो जैसे पहलवानों की कदकाठी होती ना बढ़िया सी, जैसे कि लुट्टन की थी वैसे ही उसके दोनों बेटों की थी। यह पंक्ति लोगों के मुंह से अनायास ही निकल पड़ती। सभी जानते थे कि जब इन दोनों के पिता को कोई अभी तक पराजित नहीं कर पाया तो ये दोनों भी किसी से पराजित नहीं होंगे। तो मतलब पिता जब इतना अच्छा रहा है तो जाहिर सी बात है बेटे भी इतने अच्छे ही पहलवान रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिदास ने शिरीष की कोमलता और द्विवेदी जी ने उसकी कठोरता के विषय में क्या कहा है? शिरीष के फूल पाठ के आधार पर बताइए। तो अब उन्होंने कोमलता भी बताई कालिदास जी ने, और हमारे लेखक जो हैं उन्होंने द्विवेदी जी ने वो उसकी कठोरता के बारे में बताया। कठोरता क्यों बताई कि वो मुश्किल समय में भी अपने आप को पोषक कर लेता है। कालिदास ने कोमलता देखी क्योंकि वो सभी के चरणों में चढ़ाए, भैरव जी के चरणों में चढ़ाए जाते हैं। तो इसको आप यहाँ व्यक्त करेंगे। देखिए कालिदास कहते हैं कि शिरीष का पुष्प केवल भैरव के पदमों पदों का कोमल दबाव ही सहन कर सकता है। मतलब जो उनके कदमों का जो स्पर्श होता है वो उसी को सहन कर सकता है, इतना कोमल होता है वो।
पक्षियों का बिल्कुल नहीं, पक्षी के जो पैर होते हैं वो रफ होते हैं, पंजे होते हैं, तो उनके दबाव को वो सहन नहीं कर सकता। लेकिन द्विवेदी जी इससे सहमत नहीं हैं। उनके विचार से इसे कोमल मानना भूल है। इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के आने पर भी वे अपना स्थान नहीं छोड़ते हैं। मतलब नए फूल आ जाएंगे लेकिन तब भी वो अपनी जगह पर अटल रहेंगे। जब तक नए पत, नए पत्ते फल मिलकर इन्हें धक्का नहीं देते तब तक ये अपने स्थान पर बने रहते हैं। तो कहने का तात्पर्य, कुछ होते जैसे कुछ पेड़ होते हैं ना भाई, कुछ दिन लगे हो गए पक गए, वो अपने आप गिर जाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, वो तब तक अपने पेड़ पर बने रहते हैं जब तक नए फूल फैलाकर उन्हें धक्का देकर पेड़ से नीचे नहीं करते। तो इसलिए इसको हम कठोर बोल सकते हैं। अच्छा, इसकी कठोरता का कारण है कि वो जिस परिदृश्य में हो उपजते हैं वो भी इतने कठोर हैं, है ना। पहाड़ों पर एकदम पत्थर पर ही अपने लिए जल वो कहाँ नीचे गहराइयों से उनकी जड़ ले आते हैं, तो इसलिए भी इसको हम बोल सकते हैं। अब आते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या है? जातिवाद भावनात्मक समता में बाधा उपस्थित करता है। डॉक्टर अंबेडकर के विचारों के आलोक में के कथन में निहितार्थ स्पष्ट कीजिए। अब जातिवाद, अब जातिवाद क्या होता है? अलग अलग लोगों को जाति में बांटना। भावनात्मक समता, जब हम अलग अलग जाति में बांट देंगे तो समानता तो रहेगी नहीं। भावनात्मक समानता क्या, हम ऐसे भी समानता नहीं रहेगी, है ना। तो इसे आपको बताना है कि किस तरीके से ये भावनात्मक समानता नहीं रहेगी। तो क्या है, जातिवाद की भावना समता में बाधा उपस्थित करती है। डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार भावनात्मक समता तभी प्रतिष्ठित हो पाएगी जब समान भौतिक स्थितियां व जीवन सुविधाएं उपलब्ध होगी, जब लोगों में सारी सभी जातियों में सबको समान अधिकार मिलेगा, सारी सुविधाएं सबको समान मुहैया कराई जाएंगी। अब मान लीजिए उच्च जातियों वालों को ज्यादा सुविधाएं दी जा रही है, निम्न जातियों वालों को नहीं दी जा रही, तो क्या यहाँ समानता होगी? जब आपको फैसिलिटीज ही समान नहीं दी जा रही तो भावनाएं कैसे समान होंगी? उच्च वर्ग वाला निम्न वर्ग को गलत भावना से देखेगा और निम्न वर्ग वाला उच्च वर्ग को अच्छी भावना से नहीं देखेगा, तो यहाँ पर भावनात्मक समानता इस तरह उपज ही नहीं पाएगी। जातिवाद के समाप्त होने पर भी यह सम, पर ही यह संभव हो पाएगा। अगर जातिवाद नहीं रहेगा तभी यह समानता स्थापित हो सकती है। जातिवाद असमान व्यवहार को उचित ठहराता है जो सर्वथा अनुचित है। समाज को विकास और उत्थान के पथ पर तभी अग्रसर किया जा सकता है जब जातिवाद जैसी कुप्रथा से उसकी रक्षा हो सके। तभी हम अपने देश भारत को प्रगति की दिशा में गगन चूमते देख पाएंगे। तो सबसे पहले हमें ये जातिवाद की जो कुप्रथा है इसे हटाना होगा, तभी समाज में समानता और तभी उस समानता से भावनात्मक समानता पैदा हो पाएगी। तो ये हो गया हमारा आज का सैंपल पेपर नंबर फोर। हमने फटाफट पूरा कंप्लीट कर लिया। तो इसी स्पीड से आपको कंप्लीट करना है, क्योंकि जितना स्पीड बढ़ेगी एग्जाम के दौरान आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे।
तो Magnet Brains जो है अब आपके लिए लेकर आ रहा है बुक्स और ई बुक्स। ये बुक्स और ई बुक्स आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सभी क्लासेस के लिए मिल रही है और सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिल रही है। इन बुक्स को बहुत ज़्यादा असरदार और आपके लिए आसान बनाने के लिए हमने इसे अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा है। जैसे अभी हमने किया सैम्पल पेपर, तो हमारे पास एक बुक है सैम्पल पेपर सोल्यूशन बुक। फिर उसी तरीके से हमारे पास आगे और क्या है, हमने जैसे किया हुआ है एनसीईआरटी सोल्यूशन, तो एक हमारे पास एनसीईआरटी सोल्यूशन बुक है। फिर उसके बाद हम आ जाएं, जैसे हमने एमसीक्यूज किया है तो एक बुक हमारे पास एमसीक्यूज बुक। इस तरह अलग-अलग कैटेगरीज में हमारे पास जो बुक्स हैं, इन बुक्स को प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है। उस लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो उसमें एक फॉर्म है, उस फॉर्म को फिल करके सबमिट कीजिए। हमारे टीम मेंबर आपसे जल्द ही कॉन्टेक्ट करेंगे इस बुक के लिए। तो बुक भी प्राप्त कर लीजिए, अच्छे से आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। तो आगे और भी सैम्पल पेपर है, साथ रहिएगा। Thank you for watching, bye bye.